नमस्कार मंडळी, कसे आहात सर्व? आय होप सर्व मजेत असणार. आणि त्यासोबत माझा नेहमीचा आपुलकीचा प्रश्न तो म्हणजे अभ्यास करताय ना बच्चा लोग, पढ़ाई कर रहे हो नहीं? तो बच्चा लोग आज मैं फिर से एक बार आपके साथ लेके आया हूं एक समरी लेक्चर जो है हमारा animal classification. ठीक है, इसकी बहुत डिमांड थी, थोड़ा लंबा सा है चैप्टर, लेकिन ट्राई करेंगे कि इसको 60 मिनट में हम कंप्लीट कर पाए। अगर नहीं भी होता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो हो जाता है। ठीक है, तो मैं मेरे बेकर आपका biology टीचर स्वागत करता हूं इंडिया के मोस्ट अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि फिजिक्स वाला पर, और उसी के साथ मैं तहे दिल से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने PW Maharashtra 9th and 10th YouTube channel पर। तो बच्चा लोग चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, क्योंकि पता है आपको भी ये थोड़ा सा फास्ट में रिवाइज करने को बहुत मन चाह रहा होगा। ठीक है, animal classification तो तुरंत इसको सॉल्व करते हैं, इसको चैप्टर को समझते हैं। तो क्या डिस्कस करने वाले आज हम डिस्कस करने वाले हमारा पूरा का पूरा चैप्टर animal classification. ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो भैया लोग सबसे पहले हम ये देखेंगे कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था R H Whittaker, Robert Whittaker. इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एनिमल्स, सॉरी एनिमल्स को नहीं, ऑर्गेनिज्म को पांच kingdom में डिवाइड किया था। अब पांच kingdom में डिवाइड किया था, वो kingdom कौन से थे? देखो, सबसे पहला था Monera, Protista, Fungi, Plantae और Animalia. और आज हमें ये Animalia ही पढ़ना है, Plantae आपने नाइन्थ class में पढ़ लिया होगा। ठीक है, बाकी क्या आप बाकी के पढ़ने वाले इलेवेंथ में। ओके, अब बच्चा लोग हमें बताए कि अगर कोई भी हम चीज डिसाइड करते हैं, अगर हम class में भी अगर ग्रुप मतलब बनाने जाए कि समझ लो ये एकदम टॉपर्स का ग्रुप है, ये एवरेज वालों का ग्रुप है, ये बिलो एवरेज वालों का ग्रुप है, तो हम कौन से बेसिस पर बनाते हैं? हम रखते हैं criteria. जो criteria होता है हमारा परसेंटेज या फिर मार्क्स। ठीक है, अब वैसे ही आर एच विटेकर जी ने भी क्या किया था, जब इनको पांच क्या, अ, kingdom में डिवाइड किया था, तब इन्होंने कुछ ना कुछ तो भी criteria लगाया था। So very first criteria is the habitat. Habitat मतलब कहां पर रहता है वो ऑर्गेनिज्म, क्या वो जमीन पर रहता है, क्या वो पानी में रहता है, क्या वो हवा में रहता है, या फिर कहां पर रहता है भैया, उसके बेसिस पर। त्यानंतर त्यांनी बघितलं होतं बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, कि उसकी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, क्या वो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सेल्युलर लेवल की है, क्या वो टिश्यू लेवल की है, क्या वो ऑर्गन लेवल की है, क्या वो ऑर्गन सिस्टम लेवल की है। ठीक है, मतलब, मतलब क्या, पहले जो टू kingdom system of classification था उसमें क्या किया था कि एक तो हैबिटेट कहां पे रहता है और उसके बाद मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर ही कंसीडर किए थे। मॉर्फोलॉजिकल मतलब जो बाहर बाहर से दिख रहे हैं उन्हीं को बस कंसीडर करके उन्होंने क्लासिफाई किया था। लेकिन इन्होंने क्या किया, ये पूरे बॉडी के अंदर गए, उन्होंने देखा कि बॉडी बनी किससे है, क्या सेल से बनी है बहुत सारे, या एक सेल से बनी है, या फिर सेल से बनी हो तो क्या टिश्यू बना, टिश्यू बना तो क्या ऑर्गन बना, ऑर्गन बना तो क्या ऑर्गन सिस्टम बनी, इसके बेसिस पर उन्होंने criteria लगा। उसके बाद देखा बॉडी सिमेट्री, उसके बाद germ layer, body cavity, segmentation, ये सारे के सारे criteria इन्होंने अप्लाई किए हमारे animal classification और उसी के साथ बाकी के भी हमारे जो है क्या कहते हैं बाकी के भी एनिमल्स को। तो मेजोरिटीली ये जो criteria थे for classification of the kingdom Animalia, ये जो था इनका criteria वो था habitat, body organisation, body symmetry, germ layer, body cavity और सेगमेंटेशन। तो इनके बेसिस पर हमें कुछ तो भी टेबल ऐसा मिल गया। ये है हमारा kingdom Animalia, ठीक है बच्चा लोग, क्या है kingdom Animalia, ठीक है। kingdom Animalia के अंदर दो सब kingdom आते भैया, कौन से जी? एक है नॉन कॉर्डेट्स और दूसरे है कॉर्डेट्स, ठीक है। अगर हम नॉन कॉर्डेट्स की बात करें तो उसके अंदर जो है हमें दस सब सॉरी दस phylum देखने को मिलते हैं। ये कौन सा हो गया? ये सब kingdom हो गया। उसके बाद क्या आता है? phylum. तो phylum क्या है? प्रोटोजोआ को तो आप इंक्लूड मत करो, ठीक है, इसको प्रोटोजोआ में इंक्लूड मत करो क्योंकि ये एक सेल से बना है। बाकी सारे के सारे जो हमारे phylum ये कैसे बने? मल्टी सेलुलर हो। एनिमल्स का एक criteria होता है, वो क्या होता है? Multi cellular. Okay, so Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, फिर भी Chordata बहुत लंबा है, अरे कोई नहीं भाई, समझा देंगे, चिल करो। उसके बाद हमने देखा था एक मतलब kingdom नॉन कॉर्डेट्स के अंदर, सब kingdom नॉन कॉर्डेट्स के अंदर क्या थे हमारे नौ phylum थे, और सब kingdom कॉर्डेट्स के अंदर हमारा एक ही phylum है, कौन सा है? Chordata. उसके अंदर सब phylum है यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डा और वर्टिब्रेटा। और वर्टिब्रेटा के अंदर छह class है, कौन से कौन से? Cyclostomata, Pisces, amphibian, reptile, Aves and mammal. लग रहा होगा कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड भैया, मयूर भैया थोड़ा इजी तो कर दो। अरे बैठे कहा है हम यहां पर, कर देंगे भैया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये सब kingdom नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स में क्यों क्लासिफाई किया गया, क्यों दो, दो ये क्यों रखे। तो ये दो सब, आ, सब kingdom में हमारे एक है कॉर्डेट्स और दूसरा है नॉन कॉर्डेट्स। तो इनके कुछ तो भी बॉडी के फीचर्स है, फीचर्स मतलब उनके बॉडी किस तरह से बनी है, क्या होती है, उनके अरेंजमेंट कैसे है, वो देखेंगे, ठीक है। So very first difference is the body is supported by the notochord. अब नोटोकॉर्ड क्या होता है? अगर ये एक बॉडी का स्ट्रक्चर है, जैसे हमारे बॉडी को देखो, मैं यहां पर खड़ा हूं, आपसे बात करो, मैं ऐसे हो रहा हूं क्या, गिरते गिरते ऐसे आगे गिर रहा हूं क्या? नहीं। क्यों नहीं गिर पा रहा हूं? क्योंकि मेरे बॉडी के अंदर एक सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है जिसको हम कहते हैं वर्टिब्रल कॉलम। वैसे ही, वैसे ही जिस किसी ऑर्गेनिज्म के जिस किसी ऑर्गेनिज्म में या फिर वो अडल्ट हो या फिर एम्ब्रियो, एम्ब्रियो मतलब छोटू सा बच्चा हो, डेवलपिंग बच्चा हो, तो भी उसके बॉडी को सपोर्ट लगेगा। अगर वो सपोर्ट देने के लायक एक अगर रॉड लाइक स्ट्रक्चर है, देखो रॉड लाइक स्ट्रक्चर मतलब कहां पर, यहां पर देखो, do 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 do, ये येलो वाला जो मैंने रेड कलर का किया, तो ये क्या कर रहा है, नोटोकॉर्ड क्या होता है, एक सपोर्टिंग सॉलिड, एक सॉलिड जैसे रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो क्या करता है, बॉडी को सपोर्ट देता है। तो कॉर्डेट्स में क्या होता है, ये जो नोटोकॉर्ड है वो प्रेजेंट होता है, body is supported by the notochord. Where in case of non chordates, तो उसमें क्या होता है, body is not supported by rod like structure called notochord. So non chordates में नोटोकॉर्ड नहीं होता, और बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है, डिफरेंस पूछा जा सकता है, ठीक है। त्यानंतर सेकंड एक येतो तो म्हणजे pharyngeal gill slits और lungs are present for the respiration. मतलब क्या होता है, ये इसका फैरिंक्स है। फैरिंक्स मतलब क्या होता है, ये जो हमारा माउथ दिख रहा है ना, माउथ, ये माउथ वाला रीजन, तो इसके ऊपर फैरिंक्स होते हैं, ये जो पूरा रीजन दिख रहा है ना, तो इसके ऊपर फैरिंक्स होते हैं। तो आप बोलोगे कि सर हम भी कॉर्डेट्स में आते तो हमारे यहां पर फैरिंक्स क्यों नहीं दिख रहे? ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि अडल्ट में भी फैरिंक्स हो, ये इंपॉर्टेंट है कि फैरिंक्स कौन से भी लाइफ स्टेज में हो सकते हैं, कि वो छोटा सा बच्चा हो मतलब एम्ब्रियो हो, या फिर वो अडल्ट हो पूरा का पूरा, कौन से भी स्टेज में अगर हमें फैरिंक्स देखने को मिलते हैं, pharyngeal gill slits, gill slits मतलब क्या होता है, रेस्पिरेशन के लिए होते हैं। किसके लिए? रेस्पिरेशन के लिए। आप जब ओपन करके देखते हो ना, आप जब ओपन करके देखो मच्छी का, म-, मछली का जो होता है यहां पर ऑपरक्यूलम, उसको ओपन करके देखो राइट, अ, क्या दिखेंगे आपको, वहां पर गिल स्लिट्स दिखेंगे, ठीक है, red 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 colour के, ओके। और उसी के साथ लंग्स क्या होते हैं, रेस्पिरेशन के लिए होते हैं। लेकिन in way, in case of the non chordates, इनमें फैरेंजियल गिल स्लिट्स नहीं होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। फैरेंजियल गिल स्लिट्स कहां पर होते हैं? यहां पर देखो आपको ये फैरिंक्स वाला रीजन है, ये पूरा का पूरा फैरिंक्स वाला रीजन है, और इसके ऊपर इस तरह से क्या होता है, गिल स्लिट्स होते हैं, ठीक है बच्चा लोग, इतनी बात सबको क्लियर है, ओके। उसके बाद nerve cord is present on the dorsal side of the body, और वो कैसा होता है, हॉलो होता है। किसके अंदर? हमारे कॉर्डेट्स के अंदर। मतलब डॉर्सल मतलब क्या होता है, अब देखो, अब देखो मैं, हम ह्यूमन है, ठीक है, डॉर्सल और वेंट्रल कैसे ढूंढे, ठीक है। अब अगर मैं ऐसे चलने लगा तो जो मेरा बॉडी का पार्ट जमीन को चिपक के रहेगा या फिर जमीन के डायरेक्शन में रहेगा वो होगा हमारा वेंट्रल, और जो उसके अपोजिट होगा मतलब ये वाला जो हमारा पार्ट हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, डॉर्सल। तो कॉर्डेट्स के अंदर, कॉर्डेट्स मतलब हम ह्यूमन होते हैं, ठीक है, तो हम खुद को कंसीडर कर लेंगे। तो कॉर्डेट्स के अंदर जो नर्व कॉर्ड होता है वो कैसा होता है, सबसे पहले तो हॉलो होता है। हॉलो मतलब कैसा, ऐसे देखो एकदम यहां से क्या होगा, यहां पर होगा, यहां पर एकदम क्या होगी, हॉलो स्पेस होगी, ठीक है, ओके, इतनी बात सबको क्लियर है। अब ये क्या होता है, नर्व कॉर्ड जो है हमारा हॉलो होता है, और उसी के साथ ये प्रेजेंट कहां पर होता है, डॉर्सल साइड पे।
कहां पर? कॉर्डेट्स में। Where in case of non chordates, इसमें कैसा होता है, वो पूरा का पूरा सॉलिड होता है और एक नर्व कॉर्ड नहीं होते, दो नर्व कॉर्ड होते हैं, ठीक है। और ये रन कहां पर होते हैं, रहते कहां पर है? वेंट्रल साइड पे। वेंट्रल मतलब जो हमारे छाती का जो पोर्शन है उस साइड पे रहते हैं। तो देखो nerve cord if present, if present मतलब हर एक इसमें, हर एक ऑर्गेनिज्म नॉन कॉर्डेट्स में नर्व कॉर्ड नहीं होते, जहां पर इवोल्यूशन हो रहा है वहां पर ही नर्व कॉर्ड देखने को मिला। Nerve cord if present it is on a ventral side, ventral मतलब आगे वाले साइड में, okay, and it is solid and paired. Paired मतलब क्या होता है? डबल। हमारे कॉर्डेट्स में कैसा होता है? सिंगल, समझ में आ गया। और वो भी कैसे होता है? हॉलो। लेकिन इनके अंदर कैसा होता है? डबल होता है, ठीक है। और कहां पर होता है? वेंट्रल साइड में होता है, और उसी के साथ क्या होता है? वो सॉलिड होता है। समझ में आ गया बच्चा लोग? ओके। उसके बाद हम हार्ट की अगर बात करते हैं, हम क्या कहते हैं? All is well, all is well, all is well, all is well, all is well. हम हाथ कहां पर रख रहे हैं? वेंट्रल साइड पर रख रहे हैं। ऐसा होता है क्या? All is well, all is well, all is well, all is well? नहीं भैया, क्योंकि हमारा हार्ट कहां पर है? वेंट्रल साइड पे है, ठीक है। सो कॉर्डेट्स में जो हार्ट होता है वो कहां पर होता है? वेंट्रल साइड में। Where in case of non chordates उनका जो हार्ट होता है वो कहां पर होता है? डॉर्सल साइड में। इतनी बात सबको समझ में आ गई, ठीक है। तो देखो नर्व कॉर्ड कहां पर है? ऊपर की तरफ, ठीक है, डॉर्सल साइड। तो ये क्या होगी? वेंट्रल साइड, क्योंकि ये जमीन को लग के चल रहा है, ये क्या होगी? डॉर्सल साइड। तो नर्व कॉर्ड कहां पर होता है? डॉर्सल साइड में। अब ये कॉर्डेट है तो ये कैसा होगा? ये होगा हमारा क्या, क्या कहते हैं उसको, एकदम ये सिंगल होगा, उसी के साथ क्या होगा? हॉलो होगा। अब ये देखो यहां पर नोटोकॉर्ड क्या कर रहा है? नोटोकॉर्ड सेपरेट कर रहा है नर्वस सिस्टम को और रेस्ट ऑफ द बॉडी को क्या कर रहा है, सिस-, मतलब क्या कर रहा है वो सेपरेट करने का भी काम कर रहा है और उसी का सपोर्ट करने का भी काम करे जा रहा है, ठीक है बच्चा। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जब हमने बोला कि kingdom Animalia, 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 उसको सौ-, दो सब kingdom में कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स में डिवाइड कर दिया। अब नॉन कॉर्डेट्स के अंदर नो phylum थे, कॉर्डेट्स के अंदर एक phylum था कॉर्डेटा। ओके, अब इनको क्लासिफाई करा कैसे, पहले डिस्कस किया है। सबसे पहले तो हैबिटेट था। ओके, इसके बाद इनको क्लासिफाई किया, जो criteria रखे थे, जो बेसिस ऑफ criteria थे कि किसके बेसिस पर इनको अलग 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 ग्रुप में डालेंगे, वेयर वो, अ, Porifera में आता है या फिर वो, अ, एस्केलमेंथिस में आता है या फिर वो Annelida में आता है ऑर्गेनिज्म, वो कैसे करेंगे, ये कुछ criteria रखा थे। criteria कैसा था? फर्स्ट criteria था, देखो criteria of new system of classification. First criteria क्या था? Grade of organisation. अब ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या, कि उसकी बॉडी बनी किससे है, क्या उसकी बॉडी बहुत सारे ऐसे cell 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 से बनी है, तो इसको हम क्या कहेंगे? Cellular level. या फिर बहुत सारे अलग-अलग सेल्स आकर मिलकर उन्होंने एक टिश्यू बनाया, क्या उसकी बॉडी टिश्यू से बनी है?
या फिर बहुत सारे टिश्यू मिलकर एक ऑर्गन बनाया और एक ऑर्गन यहाँ, एक ऑर्गन यहाँ, एक ऑर्गन यहाँ, दूसरा ऑर्गन वहाँ, तो क्या उसकी बॉडी उस तरह से बनी है? या फिर वो जो है ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम मतलब क्या, अगर देखा जाए माउथ है, टीथ है, इसोफेगस है, इन, क्या है हमारा स्टमक है, स्टमक के बाद क्या है हमारे intestine, small intestine, large intestine, और फिर क्या है एनस है। तो क्या ये सारे के सारे ऑर्गन, मतलब माउथ एक ऑर्गन हो गया, इसोफेगस एक ऑर्गन हो गया, स्टमक ऑर्गन हो गया, इंटेस्टाइन ऑर्गन हो गया, उसके साथ लीवर, पैनक्रियाज, ये क्या हो गया, बहुत सारे ऑर्गन मिलकर हमारी एक सिस्टम बना रहे हैं। कौन सी सिस्टम होगी भैया, कौन सी होगी, जल्दी से कमेंट में बताओ कौन सी होगी, क्या लगता है, क्या लगता है, क्या लगता है? वो होती है हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम, बराबर है। तो क्या जो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर जो सिस्टम है, मतलब उसकी जो बॉडी है, क्या वो ऑर्गन सिस्टम लेवल के है, इसके बेसिस पर उन्होंने criteria मतलब क्या किए, क्लासिफाई किए। तो मैं क्या करूँगा, मैं जो है आपको पहले क्या करूँगा, यहाँ पर कौन सा phylum, कौन सा phylum, अ, सेलुलर लेवल दिखाता है, टिश्यू लेवल दिखाता है, ऑर्गन लेवल दिखाता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल है, मैं सभी के सभी फाइलम्स के नाम यहीं पर लिखते जाऊँगा। और बाद में क्या करूँगा, जो पर्टिकुलर कैरेक्टर्स है हमारे phylum के बारे में, पर्टिकुलर कैरेक्टर्स में डायरेक्टली लास्ट में लेता जाऊँगा, ठीक है। ओके ओके, चलो चलो चलो, आगे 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 बढ़ते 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 बढ़ते, ठीक है। तो सेलुलर लेवल, सेलुलर लेवल मतलब क्या, ऐसे बहुत सारे सेल्स क्या हो जाते हैं, एक साथ आके यहाँ पर रुक जाते हैं, एक साथ यार कहाँ पर हो जाते बहुत सारे सेल, यहाँ पर एक सेल, यहाँ पर एक सेल, यहाँ पर एक सेल, यहाँ पर, तो ये सारे सेल क्या हो जाएँगे, एक साथ रुकेंगे, ऐसे आके बैठ जाएँगे और क्या करेंगे, एक फंक्शन परफॉर्म करेंगे और उससे पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। तो उसको क्या कहेंगे, सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन। तो हमारा एक ही phylum है जो cellular level of organisation show करता है, वो होता है हमारा Porifera, Porifera, ठीक है बच्चा, क्या होता है हमारा, वो होता है Porifera. ओके, उसके बाद हम देखते हैं कि टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कौन करता है। तो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो शो करता है वो होता है हमारा नेक्स्ट phylum. नेक्स्ट phylum कौन सा है, नेक्स्ट phylum कौन सा है, वो है हमारा निडारिया, निडारिया, ठीक है। उसके बाद एक आता है, उसके बाद एक होता है हमारा क्या होता है, <clears throat> उसके बाद होता है हमारा आ, क्या कहते हैं उसको, निडारिया होता है, एक ही phylum है, ठीक है, एक ही phylum है हमारा, यहाँ पर देख लो, सबसे पहला Porifera, उसके बाद निडारिया, ठीक है, ओके। उसके बाद, उसके बाद आता है ऑर्गन लेवल। तो ऑर्गन लेवल में क्या होता है, ऑर्गन लेवल में होता है हमारा एक ही phylum है जिसका नाम है Platyhelminthes, Platyhelminthes, हेलमिंथिस, ठीक है, Platyhelminthes. ये क्या शो करता है हमारा ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। और उसके बाद जो कोई भी phylum है फ्रॉम एस्केलमिंथिस, एस्केलमिंथिस, ठीक है, एस्केलमिंथिस से लेकर पूरा कहां तक, कॉर्डेट्स तक, कॉर्डेट्स, ठीक है।
Chordata, सॉरी एक्चुअली मैं कॉर्डेट्स बोल ले गया, ओके कॉर्डेटा, ठीक है। कॉर्डेटा तक हमारा क्या शो होते हैं, पूरे के पूरे organ system level of organisation उनके अंदर शो होती है। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में चलेंगे, ठीक है बच्चा, ताकि जल्दी से जल्दी खत्म करें। उसके बाद सेकंड criteria लगा गया था, वो था सिमेट्री। अब सिमेट्री क्या होता है, हर एक कोई ऑर्गेनिज्म होगा तो उसके बॉडी का एक सेंट्रल पॉइंट होता है। फॉर एग्जांपल मेरा ये क्या है, सेंट्रल पॉइंट, एक सेंट्रल एक्सिस होता है, ये पूरी की पूरी एक्सिस मेरे बॉडी से पास होती है, एक सेंट्रल एक्सिस होगी। अगर, अगर इस सेंट्रल एक्सिस के अराउंड मैं मेरे बॉडी को काट देता हूं, मैं मेरे बॉडी को इस प्लेन में काट देता हूं, समझ लो ये वाला प्लेन है, समझ लो यहां से पीछे से आके मुझे कोई किसी ने कुल्हाड़ी मार दी और मुझे यहां से काट दिया इस प्लेन में, ठीक है, तो आप देखोगे कि मेरे बॉडी के दो पार्ट हो जाएंगे। तो एक पार्ट में एक मेरा हाथ होगा, दूसरे पार्ट में दूसरा मेरा पाय, अ, मतलब एक पैर होगा, एक पर एक दूसरा जो पार्ट होगा उसमें क्या होगा, एक हाथ होगा, एक पैर होगा, आधा नाक इधर, आधा नाक उधर, आधे ओठ इधर, आधे ओठ उधर, बराबर है। सोलह, सोलह दांत जो है यहां पर हो गए, सोलह दांत वहां पर हो गए, बराबर है। उसी के साथ एक आंख इस पार्ट में होगा, एक आंख उस पार्ट में होगा। तो आपको क्या दिख रहा है कि जब, जब किसी ऑर्गेनिज्म को उसके सेंट्रल एक्सिस में बस एक ही प्लेन में अगर हम काट पा रहे हो और उसके बॉडी के दो पार्ट बन रहे हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे bilateral symmetry. For example butterfly देख लो, इसको अगर इस प्लेन में मैं अगर काटता हूं तो क्या हो रहा है, मुझे दो इक्वल पार्ट मिल रहे हैं, बस एक ही प्लेन में काट पा रहा हूं। अगर समझ लो ये एक प्लेन हो गया, ये एक प्लेन हो गया, अगर मैं इसको ऐसे काटू तो, ऐसे काटू तो क्या होगा, पूरा का पूरा मुंह आगे की तरफ, ठीक है, थोड़ा सा भेजा पीछे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। उसी के साथ मेरा क्या आ जाएगा, ये आंख, आंख वाख सब आग, आग, मतलब पी-, आगे आ जाएगी, एक पार्ट में आ जाएगी और दूसरे पार्ट में कुछ भी नहीं बचा। तो मुझे बताओ क्या बॉडी मेरी दो इक्वल पार्ट में टूट पाएगी? नहीं टूट पाएगी। तो बायलैटरल सिमेट्री मतलब क्या होता है? बायलैटरल सिमेट्री मतलब अगर किसी ऑर्गेनिज्म को उसके सेंट्रल एक्सिस के अराउंड हम एक ही प्लेन में काटेंगे और दो इक्वल पार्ट मिलेंगे तो हम क्या कहेंगे, बायलैटरल सिमेट्री। अब पीछे आ जाओ, इधर आ जाओ, रेडियल सिमेट्री। अब रेडियल सिमेट्री मतलब क्या होता है कि ये देखो ये ऑर्गेनिज्म है और इस ऑर्गेनिज्म क्या होगा, सेंट्रल एक्सिस होगा। अब ये सेंट्रल एक्सिस के अराउंड आप इस प्लेन में इसको काट लो तो भी दो इक्वल पार्ट मिलेंगे, ठीक है भैया। अब इस प्लेन के अराउंड आप काट लो तो भी आपको दो पार्ट मिलेंगे, ठीक है भैया। अब इस प्लेन में काट लो तो भी आपको दो इक्वल पार्ट मिलेंगे। अब इस प्लेन में काट लो या फिर आप इस प्लेन में काट लो, किसी भी प्लेन में अगर उस ऑर्गेनिज्म को उसके सेंट्रल एक्सिस के अराउंड काटते हैं किसी भी प्लेन में, किसी भी प्लेन में, मोर देन वन प्लेन में हम उसको जब काटते हैं तब उसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? दो इक्वल पार्ट देखने को मिलते हैं, which means these organism shows radial symmetry. क्या शो करता है? रेडियल सिमेट्री शो करता है। ओके, उसके बाद एक था हमारा असिमेट्रिकल बॉडी। असिमेट्रिकल बॉडी मतलब समझ लो, समझ लो ये इसका सेंट्रल एक्सिस है। अब मैंने इसको यहां से काटा तो यहां पर एक बड़ा सा पार्ट बन गया और यहां पर एकदम छोटा सा पार्ट बन गया। तो भैया नाइंसाफी हुई, मतलब इस ऑर्गेनिज्म को, जिस किसी ऑर्गेनिज्म को मैं उसके सेंट्रल एक्सिस में काटता हूं किसी प्लेन में, तो मुझे बॉडी के दो इक्वल पार्ट नहीं मिलते, तो उसको हम कहेंगे असिमेट्रिकल बॉडी। उसको क्या कहेंगे हम? असिमेट्रिकल बॉडी। ठीक है, अब ये बॉडी, बॉडी सिमेट्री क्या है? If body of any, uh, animal is cut through a imaginary axis, imaginary axis मतलब क्या होगा? ये इमेजिनरी एक्सिस होगा, सेंट्रल एक्सिस। ठीक है, of the body it may और may not produce two equal halves. Halves मतलब क्या होता है? टुकड़े। ठीक है बच्चा, एवढी गोष्ट क्लिअर आहे सर्वांना। सो कुठल्या पण इमॅजिनरी ऍक्सिस मधून जेव्हा कापतो आणि दोन इक्वल पार्ट भेटत नसतील, so which means, which means the organism shows या फिर एनिमल शोज असिमेट्रिकल बॉडी। ठीक है, एवढी गोष्ट, एवढी सर्व गोष्ट क्लियर है। ओके, चलो भैया आगे बढ़ते, आगे बढ़ते, आगे। थर्ड criteria था वो था हमारा जर्म लेयर। अब जर्म लेयर क्या होता है? अब जर्म लेयर क्या होता है? ओके देखो, ये क्या है हमारा स्पर्म, ये क्या है हमारा एग। अब जब इनका फ्यूजन होता है तो क्या बनता है भैया हमारा सबसे पहला डिप्लॉइड सेल कौन सा होता है वो बॉडी का, वो होता है जाइगोट। अब ये जाइगोट क्या करता है? ये जाइगोट डिवाइड होगा, ये जाइगोट एक से दो बनेगा, फिर क्या बनेगा, दो से चार बनेगा। ठीक है, ऐसे बनते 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 ये क्या करने लगेगा, ये कुछ तो भी एक स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा। किस तरह से? अंदर की तरफ होगी एक लेयर, ओके, उसके बाद होगी दूसरी लेयर, ओके, इसके बाद होगी तीसरी लेयर। अब देखना, ध्यान से देखना, ये जो सेल्स है ये ऐसे पर्टिकुलर लाइन में क्या हो जाते हैं, अरेंज हो जाते हैं। ठीक है, अब बाहर की तरफ जो लेयर होती है इसको कहते हैं एक्टोडर्म, मिडल की तरफ होती है वो क्या होती है, वो होती है मीजोडर्म, और अंदर की तरफ जो होती है इसको हम कहते हैं एंडोडर्म। इतनी बात सबको समझ में आ गई? ठीक है, बाहर की तरफ क्या होगी, एक्टोडर्म, मिडल में मीजो, और, अ, अंदर की तरफ क्या होगी, एंडोडर्म। ठीक है, अब जर्म लेयर क्या होते हैं कि ये जो सेल्स है एक पर्टिकुलर पोजीशन में आकर अरेंज हो जाते हैं। अब इन सेल्स मतलब ये जो लाइन दिख रही है आपको, ये जर्म लेयर जो दिख रही है, इस लेयर से अलग-अलग ऑर्गन्स बनते हैं। इस लेयर से क्या बनते हैं, अलग-अलग ऑर्गन्स बनते हैं। ठीक है, ओके, तो इसको हम कहते हैं जर्म लेयर। अब देखो Germ layer are form during the initial period of embryonic development. तो यहां पर क्या हो रहा है, ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में क्या होता है, इनिशियल टाइम पर ये बन जाते हैं, ठीक है, ओके वाह। And form those germ layers only different tissue are form in the body. तो अलग-अलग जो हमारे बॉडी के अंदर टिश्यू बनते हैं, ऑर्गन बनते हैं, वो कैसे बनते हैं, इन्हीं जर्म लेयर से बनते हैं, ओके। तो इन जर्म लेयर को दो टाइप में तोड़ा गया। जिस किसी एनिमल में, जिस किसी एनिमल में सिर्फ दो जर्म लेयर हो गए, दो जर्म लेयर मतलब कौन से, अन-, अंदर की तरफ एंडोडर्म होगी और उनके अंदर मिसोडर्म एब्सेंट होती है। मतलब क्या, यहां पर देखो ये क्या हो गई, ये हो गई एक्टोडर्म, ठीक है, और अंदर, अंदर की तरफ कौन सी होगी, एंडोडर्म, ठीक है, और इनके अंदर जो मिसोडर्म है वो मिसोडर्म क्या होती है, एब्सेंट होती है। मिसोडर्म क्या होती है, एब्सेंट होती है। और वो जो स्पेस होता है मिसोडर्म का एब्सेंट जो होती है, इसके अंदर कुछ तो भी एक लेयर भरी जाती है, एक नॉन सेलुलर लेयर होती है, ठीक है। इस तरह से यहां पर क्या हो जाती है, इस कैविटी को फिल किया जाता है, जेली लाइक लेयर होती है, ठीक है, मिजोग्लिया बोलते हैं इसको, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। तो ऐसा कुछ तो भी जेली लाइक यहां पर क्या हो जाता है, ये स्पेस को भर दिया जाता है। तो जिस किसी एनिमल की बॉडी में, जिस किसी एनिमल की बॉडी में हमें दो जर्म लेयर मिले, दो मतलब क्या, डिप्लो, डिप्लो मतलब क्या, दो, तो उस ऑर्गेनिज्म को क्या कहेंगे हम, डिप्लोब्लास्टिक। डिप्लो मतलब डाई मतलब क्या होता है, डाई मतलब होता है टू, बराबर है। जिस किसी एनिमल के बॉडी में हमें बस दो ही जर्म लेयर मिले तो उसको हम क्या कहते हैं, diploblastic. Where in case of triploblastic उनका क्या होता है, उनका जो जर्म लेयर होती है वो तीनों भी जर्म लेयर होती है, एंडोडर्म, मेसोडर्म और एक्टोडर्म, ठीक है। तो ये कौन से phylum शो करते भैया, अरे यहां पर तो मैंने phylum बताई नहीं। असिमेट्रिकल कौन शो करता है, वो होता है हमारा Porifera, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद रेडियल सिमेट्री बस तीन ही phylum शो करते हैं। एक होता है निडारिया, दो ही है, ठीक है, निडारिया, और दूसरा है Echinodermata, Echinodermata, ठीक है, ओके। उसके बाद ये जो बायलैटरल सिमेट्री होती है वो कौन कौन शो करते हैं, हमारे जो है Platyhelminthes, Platyhelminthes से लेकर, से लेकर कॉर्डेट्स तक, Chordata, Chordata तक, ठीक है, Chordata का। लेकिन उसके अंदर Echinodermata नहीं आएगा। Echinodermata क्या शो करता है, radial symmetry, for example starfish, Cnidaria jellyfish, ठीक है बच्चा लोग, ओके। उसके बाद अगर हम देखेंगे डिप्लोब्लास्टिक कौन है, डिप्लोब्लास्टिक कौन है, तो देखो यहां पर डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म से, अ, एग्जांपल कौन से कौन से जल्दी से देख लेते हैं। एक होता है हमारा phylum, कहां पर लिखूं, चलो यहां पर लिखो, Porifera होता है, Porifera, ओके। उसके बाद जो है हमारा वो कौन सा है, निडारिया, निडारिया, ठीक है।
Porifera और निडारिया। यहां पर दो ही phylum क्या करते हैं, देखो ये, ये जो phylum है Porifera और निडारिया, ये दो ही phylum क्या होते हैं, बस हमारे डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक है। ओके चलो भैया आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तुरंत। और बाकी के रेस्ट ऑफ द मतलब कौन से, Platyhelminthes, एक मिनट, Platyhelminthes, Platyhelminthes पासनं जे पूर्ण Chordata पर्यंत आहे, Chordata, हे सर्वचे सर्व कसे असतात, हे सर्वचे सर्व आपल्याला शो करतात ट्रिप्लोब्लास्टिक. हे काय असतात सर्वचे सर्व आपल्या ट्रिप्लोब्लास्टिक. बघा डेड लेअर असते कशामध्ये, ही झाली एंडोडर्म, ही झाली एक्टोडर्म, आणि याच्या मधामध्ये काय एक डेड लेअर असते, ठीक आहे, डेड लेअर असते. ओके, हे कशामध्ये, हा झाला diploblastic. Where in case of triploblastic ectoderm, mesoderm आणि एंडोडर्म असते यांच्या बॉडीमध्ये. ओके, सो उसके बाद एक criteria आता है, वो होता है सिलोम, बॉडी कैविटी. सिलोम मतलब क्या होता है, बॉडी कैविटी. तो बॉडी कैविटी क्या होता है, हमारे अंदर क्या है, एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल है हमारे बॉडी के अंदर क्या है बच्चा, एलिमेंट्री कैनाल. एलिमेंट्री कैनाल मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम. ओके, इसके बाद हमारी स्किन है, यहां पर हमारी क्या है, बॉडी की वॉल है, बॉडी की वॉल है. तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर ये एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच में अगर कोई स्पेस होती है तो इसको हम कहते हैं बॉडी कैविटी या फिर सिलोम. तो क्या उस ऑर्गेनिज्म के अंदर ये बॉडी कैविटी है या नहीं है, ठीक है, इसके बेसिस पर इसको डिवाइड किया गया, ठीक है. अब देखो, cavity between the body wall, body wall and the internal organ. Internal organ मतलब क्या है, alimentary canal is called as a body cavity और सिलोम, ठीक है. तो तीन टाइप के बॉडी कैविटी देखने को मिलता है. एक ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर बॉडी कैविटी बिल्कुल भी नहीं होती, इसको हम कहते हैं असिलोमेट. एक ऐसे ऑर्गेनिज्म इनके अंदर बॉडी कैविटी कंप्लीट होती है, कंप्लीट मतलब क्या, ये देखो इस तरह से होती है. या फिर एक ऐसे भी ऑर्गेनिज्म होते हैं इनके अंदर जो बॉडी कैविटी है वो पूरी तरह से नहीं होती, थोड़ी थोड़ी टूटी टूटी होती है. कैसे होती है, चलो मैं बताता हूं आपको, ठीक है. अब सबसे पहले आता है ये बॉडी कैविटी बनती कैसे, बॉडी कैविटी बनती कैसे. तो हमें पता है कि इसके ऊपर क्या है, एक्टोडर्म, इसके नीचे क्या है, एंडोडर्म, और बीच में क्या है, ये कौन सी लेयर होगी, ये कौन सी लेयर होगी, देखो जल्दी से एक बार फिर से देख लो भैया, एक बार फिर से देख लो. ये क्या है, एक्टोडर्म, इसके ऊपर क्या होगी, एक्टोडर्म, इसके नीचे क्या होगी, एंडोडर्म, और ये बीच में कौन सी लेयर होगी, ये बीच में होगी हमारी ये ग्रीन वाली, कौन सी, मेसोडर्म, ठीक है. अब ये बॉडी कैविटी बनती कैसे है, अगर ये मेसोडर्म स्प्लिट हो रही है, स्प्लिट मतलब दो टुकड़े में डिवाइड होगी, और एक लेयर उसकी एक्टोडर्म की तरफ चली जाएगी और दूसरी लेयर उसकी एंडोडर्म की तरफ चली जाएगी, तो बीच में क्या बनेगी, बीच में बनेगी कैविटी, और इसी कैविटी को हम कहते हैं सिलोम. तो भैया आपको क्या समझा, क्या समझा, दिखाओ, ये है एक्टोडर्म, ये है एंडोडर्म। और बॉडी कैविटी बनती कैसी है? ये जो मिजोडम है, ये मिजोडम क्या होगी? एक लेयर अंदर की तरफ बनेगी और दूसरी लेयर क्या बनेगी? बाहर, मतलब एक्टोडर्म की तरफ बनेगी। तो देखो एक लेयर एक्टोडर्म को चिपक गई, दूसरी लेयर एंडोडर्म को चिपक गई, तो बीच में क्या बनी यहां पर कैविटी, और उसी को हम कहते हैं सिलोम। तो जिस किसी ऑर्गेनिज्म में ये बॉडी कैविटी बनी है इसको हम क्या कहेंगे? यूसिलोमेट। और यूसिलोमेट के एग्जांपल्स कौन से हैं? हमारे phylum एस्केलमेंथिस, एस्केलमेंथिस, ठीक है, से लेकर पूरे के पूरे कॉर्डेट्स तक, कॉर्डेटा, कॉर्डेटा तक, ठीक है, ओके। उसके बाद, उसके बाद एक हमारा ऑर्गेनिज्म आता है, सॉरी एस्केलमेंथिस नहीं यार, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा ही हो गया, ओके। इसमें क्या आता है अपना Annelida, ठीक है, Annelida, Annelida से लेकर पूरे के पूरे जो, देखो यहां पर एक बार देख लेना भैया, यहां पर अरे रे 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 क्या हो गया, देखो जो हमारा Annelida है, Annelida से लेकर पूरे के पूरे दसवां जो phylum है हमारा, सॉरी कौन सा ये, ये जो phylum है कॉर्डेटा का, यहां तक सारे के सारे ऑर्गेनिज्म में हमें क्या देखने को मिलता है, यहां पर सारे के सारे ऑर्गेनिज्म में हमें क्या देखने को मिलता है, यहां पर हमें देखने को मिलता है यूसिलोम। यूसिलोम मतलब, यूसिलोम मतलब पूरा का पूरा उनकी जो बॉडी वॉल और उसकी जो इंटरनल ऑर्गन होगी, इनके बीच में क्या होगा, गैप होगी, ठीक है। अब एक ऐसा भी phylum है, फॉर एग्जांपल एस्केलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस, इसके बीच में क्या होता है, इसमें क्या होता है, देखो अंदर की तरफ क्या है भैया, एंडोडर्म, बाहर की तरफ क्या है, एक्टोडर्म। लेकिन जो इसके मिजोडर्म होती है, तो मिजोडर्म कैसे होती है, यहां पर थोड़ी सी स्प्लिट हो गई, यहां पर थोड़ी सी स्प्लिट हो गई, यहां पर थोड़ी सी स्प्लिट हो गई, मतलब क्या दिख रहा है यहां पर कि ऐसे पाउच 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 पाउच, मतलब देखो मिजोडर्म क्या होता है, पूरी स्प्लिट होनी चाहिए, ठीक है, थ्रू आउट दी ऐसे क्या होनी चाहिए, स्प्लिट होनी चाहिए। लेकिन एस्केलमेंटिस में क्या होती है, यहां पर थोड़ी सी स्प्लिट होगी, यहां पर क्या रहेगी, जुड़ी रहेगी, ठीक है। यहां पर देखो, यहां पर थोड़ी सी स्प्लिट होगी, मतलब यहां पर बीच में क्या बन गई, कैविटी बन गई, लेकिन ऊपर की तरफ क्या हो गई, जुड़ी रहेगी। तो मतलब ये जो रीजन है, इस रीजन में पूरी की पूरी मिजोडर्म ऐसे ही जुड़ी रहेगी, लेकिन कुछ कुछ पार्ट में क्या करेगी, ये डिवाइड करेगी, ठीक है। जैसे यहां पर देखो, यहां पर क्या होगी, डिवाइड होगी, तो इसको हम कहेंगे सूडोसिलोमेट। सूडो का मतलब क्या होता है, ना पूरा सच ना पूरा झूठा, ठीक है, ओके ओके, उसको हम कहेंगे एस्केलमेंटिस। और हमारे जो यूसिलोमेट होते हैं, अब सॉरी असिलोमेट होते हैं, असिलोमेट मतलब कौन से, जिसके अंदर एक तो देखो हमें तो इतना पता है कि सिलोम बनती कैसी है, मिसोडम के स्प्लिटिंग से। अब मिसोडम ही नहीं होगी तो स्प्लिट क्या होगा, कुछ नहीं होगा। मतलब क्लियर कट है कि Porifera और निडारिया ठीक है, Porifera और निडारिया ये क्या है, ये आते हैं असिलोमेट में। लेकिन हमारा एक फिर से एक phylum है जो कि है ट्रिप्लोब्लास्टिक, कौन सा, लेकिन वो जो है हमारे सिलोमेट में नहीं आता, वो होता है हमारा Platyhelminthes, Platyhelminthes. तो Platyhelminthes क्या है भैया? Platyhelminthes जो है उसके अंदर वो भले ही ट्रिप्लोब्लास्टिक हो लेकिन उसकी जो मेसोडर्म वो स्प्लिट नहीं होती है, तो वो आ जाता है असिलोमेट में, वो आ जाता है असिलोमेट में। ठीक है, ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है बॉडी सेगमेंटेशन। अब बॉडी सेगमेंटेशन में क्या होता है, अगर आपने कभी कॉकरोच या फिर अर्थवर्म देखा होगा तो उसके बॉडी के ऊपर ऐसे छोटे-छोटे ऐसे सेगमेंट दिखेंगे आपको। सेगमेंट मतलब कैसे, ये देखो ऐसे ऐसे, ठीक है, ये ऐसे ऐसे छोटे-छोटे आपको सेगमेंट दिखेंगे। ठीक है, तो ये जो सेगमेंटेशन का जो मैकेनिज्म होता है, जिसके बॉडी में सेगमेंट्स होते हैं, उसको कहा जाता है मेटामेरिज्म, मेटामेरिज्म। और एक एक जो सेगमेंट होता है, एक एक जो सेगमेंट होता है, इस सेगमेंट को क्या कहते हैं, उस सेगमेंट को क्या कहते हैं, सेगमेंट को कहते हैं मेटामियर, मेटामियर, ठीक है, मेटामियर कहते हैं। ओके, अब ऐसे दो ही phylum हैं जो हमारे क्या करते हैं, सेगमेंटेशन शो करते हैं। एक होता है हमारा Annelida, Annelida जिसका एग्जांपल है कौन सा, हमारा अर्थवर्म, और दूसरा जो है वो है हमारा कौन सा होता है, वो होता है Arthropoda, Arthropoda, ठीक है, Arthropoda. और Arthropoda का एग्जांपल क्या है हमारा, कॉकरोच है। ठीक है, तो ये सारे के सारे हमने criteria लगाए और इसके बेसिस पर हमने ये पूरे के पूरे देखो body organisation, body symmetry, body cavity और इसके बाद पूरे के पूरे phylum. एक बार अभी आपको ये आराम से ये टेबल पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है बच्चा लोग, ओके, आगे बढ़ते हैं। तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले हमारा phylum जो है Porifera. तो इसके जो पर्टिकुलर कैरेक्टर हो गए, मैंने तो अभी बता दिया कि इसके अंदर ये हैबिटेट क्या होता है, ये होता है एक्वेटिक। ये क्या होता है, ये होता है एक्वेटिक। ठीक है, हैबिटेट क्या होता है, एक्वेटिक। एक्वेटिक मतलब पानी के अंदर। तो कुछ कुछ फ्रेश वाटर भी होते हैं, फ्रेश वाटर, और कुछ कुछ जो है हमारे क्या होते हैं, मराइन होते हैं। तो मोस्ट ऑफ द मराइन ही होते हैं। ठीक है, ये मोस्ट ऑफ द क्या होता है, मराइन। मराइन मतलब समुद्र के पानी में रहने वाले। ओके, अब इसके अगर मैं हैबिटेट की बॉडी, हैबिटेट के बारे में बोलना चाहूं तो ये क्या होते हैं, एक्वेटिक। उसके बाद बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, सेलुलर लेवल। बॉडी सिमेट्री क्या होता है, असिमेट्रिकल। उसके बाद जर्म लेयर कितने होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक, मतलब एक्टोडर्म और एंडोडर्म। और उसी के बाद इनका ये क्या होता है, सेगमेंटेशन होता है क्या, बिल्कुल भी नहीं होता है। ठीक है, और इनकी बॉडी कैविटी कैसे होते हैं, असिलोमेट। ठीक है, ओके। अब इनके पर्टिकुलर कैरेक्टर के बारे में देखेंगे। They are sedentary. Sedentary मतलब क्या बच्चा, ये इधर उधर चल नहीं पाएंगे, एक ही जगह पर रह जाएंगे। ठीक है, इतनी बात ओके। उसके बाद minute pores are present on the body. अब देखो यहां पर Porifera बोला गया है, Porifera, तो ये पोरी का मतलब क्या होता है, पोर्स।
पोर्स, ठीक है। और ये फेरा का मतलब क्या होता है? बियरिंग, ठीक है, बियरिंग मतलब ऐसे एनिमल जिनके बॉडी के ऊपर पोर्स हो गए, छोटे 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 छेद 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 हो गए, ठीक है, तो उनको क्या कहेंगे हम? Porifera, like a sponge, they are commonly called as a sponges. Okay, तो इनके बॉडी के ऊपर छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसको कहा जाता है ऑस्टिया, ठीक है। कहां पर होते हैं? बॉडी के ऊपर होते हैं। अब देखो इनके यहां पर एक पर्टिकुलर कैरेक्टर है, वो होता है हमारा presence of water canal system. अब वाटर कैनाल सिस्टम क्या होता है? यह है हमारा एक, क्या है हमारा पोरीफेरन। पोरीफेरन मतलब एक स्पॉन्ज, ठीक है। इसको मैंने यहां से काट लिया ताकि आपको दिखाना है। अब क्या करना है देखो भैया, अब क्या करना है ध्यान से देखो। अब इसके बॉडी के ऊपर यहां पर छोटे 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 क्या होते हैं, ऐसे पोर्स होते हैं, होल होते हैं, ठीक है। छोटे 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 क्या होते हैं, पोर्स होते हैं, एकदम माइन्यूट माइन्यूट पोर्स होते हैं। देखो यहां पर एक छोटे छोटे पोर्स होते हैं, ठीक है। अब ये तो बेचारे चल नहीं पाते, इनको तो खाना खाना है, तो लेकिन खाना कैसे खाएंगे? तो आजू बाजू में तो पानी है, पानी में फूड है, तो फूड जो है पानी के साथ इनके बॉडी के अंदर एंटर करेगा। फॉर एग्जांपल सबसे पहले जो पानी है इन पोर्स को, इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है ऑस्टिया। ये जो छोटे छोटे पोर्स है इनको क्या कहा जाता है? ऑस्टिया। अब इस ऑस्टिया से जो पानी है ये जाएगा अंदर, एक कैनाल होती है, अंदर एक कैनाल होती है, एक बड़ा सा क्या होता है, एक tube. For example bottle, for example bottle, ये समझ लो ये क्या है, एक Porifera है, ठीक है, ये Porifera है। अब इस Porifera को मैंने क्या कर दिया भैया, इसको मैंने अगर ऊपर से देखा बॉटल को तो आ, यहां पर बहुत सारे छेद है, मैंने ऊपर से देखा तो बॉटल जैसे अंदर से हॉलो है, हॉलो मतलब क्या, पोकळ, पोकळ म्हणतो आपण त्याला, बरोबर आहे। तसाच प्रकारे यांची पण बॉडी काय असते, पोकळ असते, बरोबर आहे, ओके। अब देखो ये जो बीच में जो स्पेस है इसको हम कहेंगे स्पॉन्जोसिल या फिर सेंट्रल कैविटी। ओके, सो पानी जो है सबसे पहले ऑस्टिया से जाएगा ये सेंट्रल कैविटी में, और सेंट्रल कैविटी से वो फिर जाएगा बाहर की तरफ, मतलब जो जाएगा ऑस्कुलम, ऑस्कुलम। तो ऑस्कुलम क्या होता है, ये बड़ी सी ओपनिंग जो दिख रही है इसको हम कहेंगे ऑस्कुलम। ये छोटी सी जो ओपनिंग दिख रही है इसको हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया। और अंदर में जो कैविटी है इसको क्या कहेंगे हम, सेंट्रल कैविटी, सेंट्रल कैविटी, या फिर, या फिर इसको दूसरा नाम क्या है, या फिर दूसरा नाम इसको क्या है, वो है हमारा, और इसको हम कहेंगे स्पॉन्जोसिल, स्पॉन्जोसिल, ठीक है, ओके। तो अगर हम water vascular, water canal system की अगर मैं बात करूं तो इसका सीक्वेंस क्या होगा, सबसे पहले पानी जाएगा ऑस्टिया में, ऑस्टिया से वो जाएगा सेंट्रल कैविटी में, सेंट्रल कैविटी में जाएगा, और सेंट्रल कैविटी से वो बाहर निकलेगा कहां से, ऑस्कुलम से।
ऑस्कुलम से वो क्या निकलेगा, बाहर निकलेगा। इतनी बात सबको क्लियर है? ऑस्टिया, सेंट्रल कैविटी और ऑस्कुलम। अब मैंने बोला था कि इनकी जो बॉडी होती है वो ऐसे सेल्स से बनी होती है, बहुत सारे सेल्स से बनी होती है, बराबर भैया। इनकी जो बॉडी होती है ऐसे बहुत सारे सेल्स से बनी होती है। देखो यहां पर सेल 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 सेल्स। लेकिन हम देखते हैं कि हमारे बॉडी को सपोर्ट करने के लिए एक इंटरनल क्या है, स्केलेटन है, ठीक है। इंटरनल क्या है, स्केलेटन है, बोन से बना होता है। तो इनके बॉडी को सपोर्ट कौन करेगा, तो इनके अंदर ऐसे छोटे छोटे क्या होते हैं, ऐसे छोटे छोटे, ऐसे समझ लो नीडल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, नीडल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, या फिर ऐसे ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ऐसे ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या कहेंगे, इसको कहा जाता है स्पॉन्जिन फाइबर, ठीक है, इनको कहा जाता है स्पॉन्जिन फाइबर, ठीक है, ओके। और ये जो हमारे निडल लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं इसको कहा जाता है, इसको कहा जाता है स्पिक्यूल्स। तो स्पिक्यूल्स क्या करते हैं, इनके बॉडी को सपोर्ट करने का काम करते हैं। स्पिक्यूल्स देखो, body is supported by the spicules और स्पॉन्जिन फाइबर्स। इतनी बात सबको क्लियर है, ओके। इसके बाद इनका एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर होता है, एक पर्टिकुलर सेल्स होते हैं जिसको कहा जाता है कॉलर सेल। अब ये कॉलर सेल कैसे होते हैं, देखो देखो इस तरह से कुछ तो भी इनके बॉडी के अंदर सेल्स होते हैं, ठीक है, इसके बॉडी के अंदर सेल्स होते हैं, इसको कहा जाता है कॉलर सेल। और एक बड़ा सा फ्लैजेला यहां पर लगा होता है। तो कॉलर सेल कैसे होगा, अगर मैं इसको ओपन कर दूं ऐसे तो ये क्या होगा, कॉलर लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है, इसको हम कहते हैं कॉलर सेल। तो ये कॉलर सेल कहां पर होते हैं, ये जो अंदर की जो लाइनिंग दिख रही है ना, अंदर की लाइनिंग, यहां पर होते हैं कॉलर सेल्स, ठीक है। ये पर्टिकुलर कैरेक्टर है हमारे किसके बारे में, Porifera के बारे में, ओके। उसके बाद इनके अंदर रिप्रोडक्शन जो होता है वो सेक्सुअली भी होता है, मतलब क्या होगा, गैमेट फॉर्मेशन, ठीक है, मेल गैमेट बनेगा, फीमेल गैमेट बनेगा, और उसी के साथ इनके अंदर जो रिप्रोडक्शन होता है वो असेक्सुअल होता है। तो असेक्सुअल कौन सा होता है, जल्दी से कमेंट में बताओ, जल्दी से बताओ यार कमेंट में, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसमें होता है भैया, कौन सा टाइप का होता है, वो होता है फ्रैगमेंटेशन, ठीक है, फ्रैगमेंटेशन लाइफ प्रोसेस में पढ़ा होगा फ्रैगमेंटेशन, ठीक है, ओके। चलो उसके बाद देखो असेक्सुअल कैसा होता है, एक तो बडिंग से होगा या फिर रीजनरेशन नहीं, आप आ, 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 नहीं फ्रैगमेंटेशन होता है एक्चुअली, यहां पर फ्रैगमेंटेशन चाहिए, ठीक है। यहां पर मैं इसको मिटा देता हूं, यहां पर मैं इसको मिटा देता हूं, ठीक है, ओके। अरे अरे क्या हो गया, ओके, इसको मैं मिटा देता हूं और यहां पर लिख देता हूं मैं फ्रैगमेंटेशन, ठीक है। थोड़ा सा एक मिनट रुको, थोड़ा सा एक, ये होता है फ्रैगमेंटेशन, फ्रैगमेंटेशन, ठीक है, फ्रैगमेंटेशन। इतनी बात सबको क्लियर है? ओके, उसके बाद सेक्सुअल एग्जांपल क्या है? साइकॉन, यूस्पॉन्जिया, हाइलोनीमा और यूप्लेक्टेला। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट हमारा phylum है, वो हमारा phylum है वो है निडारिया। तो इनको निडारिया नाम क्यों दिया गया? इनको निडारिया नाम क्यों दिया गया? क्योंकि इसके पीछे का एक रीजन है। क्योंकि ये जो निडारिया होते हैं, इस निडारियन जो बॉडी होती है इनके ऊपर एक सेल लगे होते हैं, पर्टिकुलर सेल्स होते हैं जिसको कहा जाता है निडोब्लास्ट। इस तरह से सेल्स होते हैं, निडोब्लास्ट। अगर आप देखोगे ध्यान से तो एकदम ये सुई जैसे लंबा सा एक धागा होता है। तो क्या होता है जब किसी, अब समझ लो ये एक निडारिया है, एक निडारिया है, ठीक है, मेरे ऐसे टेंटाकल्स है, इनके बॉडी पर टेंटाकल्स होते हैं, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब इसके ऊपर बहुत सारे ये निडोब्लास्ट सेल्स है। अब कोई अगर ऑर्गेनिज्म इसको खाने को आ जाए, कोई एक एनिमल इसको खाने को आ जाए, या फिर इसको किसी को खाना होगा, तो बेचारे के पास तो हाथ नहीं है, ये खाएगा कैसा? तो खाएगा कैसे? तो देखो ये क्या करेंगे, ये जो, ये जो निडोब्लास्ट सेल्स होते हैं, यहां पर बहुत सारे निडोब्लास्ट सेल्स होते हैं, जैसे ही इसके कांटेक्ट में, इसके टेंटाकल्स के कांटेक्ट में अगर जो कोई भी ऑर्गेनिज्म आ जाता है, ये क्या करते हैं, ये लंबा सा जो थ्रेड है ना, ये लंबा सा थ्रेड सीधा उसके बॉडी के अंदर डाल देते हैं। छपाक से ऐसे चाबुक कैसे मारते हैं, छपाक ऐसे बिल्कुल वैसे ही ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर क्या करते हैं, सीधे उसके बॉडी के अंदर डाल देते हैं। और यहां जो ये निमेटोसिस्ट जो दिख रहा है, ये जो येलो कलर की जो बॉडी दिख रही है आपको, येलो कलर का जो एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, यहां पर क्या होता है, पॉइजन भरा होता है, टॉक्सिन भरा होता है। ये ऐसे ही टॉक्सिन स्क्वीज करेगा, सीधा टॉक्सिन उस एनिमल के अंदर चला जाएगा और वो एनिमल क्या हो जाएगा, ऐसे तड़पेगा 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 और शांत बैठ जाएगा। जैसे ही शांत बैठेगा इसको ये क्या कर लेगा, खा लेगा। समझ में आ रहा है, क्या लेगा, खा लेगा। तो presence of cnidoblast on a tentacles, तो ये पर्टिकुलर कैरेक्टर है किसके बारे में, ये हमारे निडारिया, जिसको दूसरा नाम क्या जाता है, Coelenterata, ठीक है, ओके। तो ये पर्टिकुलर कैरेक्टर क्या है हमारा निडारिया का है कि निडोब्लास्ट सेल्स होते हैं, ऐसे कहां पर होते हैं, टेंटाकल्स के ऊपर होते हैं, ओके। अब इनके बॉडी के अंदर, ये ऑर्गेनिज्म के अंदर दो टाइप के बॉडी फॉर्म देखने को मिले, दो टाइप के बॉडी होती है इनकी, एक होती है पॉलिप और दूसरा होता है मेडुसा। एक होती है पॉलिप और दूसरा होता है मेडुसा। तो पॉलिप कैसा होता है, सिलेंड्रिकल। कैसे होता है, सिलेंड्रिकल। सिलेंड्रिकल मतलब कैसा, एकदम ऐसे खड़ा, एकदम जैसा ये है, ठीक है, बॉटल है, इसको क्या कहेंगे, सिलेंड्रिकल, ठीक है, ऐसी बॉडी होती है। और ये जो होते हैं बेचारे चल नहीं पाते, चल नहीं पाते मतलब एक ही जगह पर रहेंगे, तो इसको हम क्या कहेंगे, सेडेंटरी, ठीक है, सेडेंटरी, ओके। और ऑन दी अदर साइड इसका एग्जांपल क्या है, hydra. On the other side दूसरे होते हैं मेडुसा, जेलीफिश। आप देख रहे होगे जेलीफिश ऐसे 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 करके तैरते हुए जाती है, तैरते हुए जाती है नहीं, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। मतलब वो क्या होगी, वो कैसी है, उसका अगर आप स्ट्रक्चर देखो तो वो कैसे, अम्ब्रेला शेप, अम्ब्रेला शेप, बराबर है, ओके। उसके बाद अगर देखते हो तो वो तैरते हुए रहती है, मतलब वो कैसे होगी? फ्री स्विमिंग, फ्री स्विमिंग, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर है? ओके जी, आगे बढ़े, ठीक है। तो दो टाइप के बॉडी फॉर्म होते हैं, एक होता है पॉलिप और दूसरा होता है मेडूसा। पॉलिप कैसा होता है? सिलेंड्रिकल, और वैसे क्या होता है, एक जगह पर खड़ा रहता है, वो कहीं इधर उधर भाग नहीं सकता। On the other side medusa कैसा होता है? वो होता है अम्ब्रेला शेप, मतलब ऐसे छाता खोल दिया ना, छाता, अम्ब्रेला शेप, देखो अम्ब्रेला शेप, और उस, वो कैसे है? फ्री स्विमिंग है। इतनी बात सबको क्लियर हो गई, ओके। उसके बाद ये जो है, जो हमारे निडोब्लास्ट है, ये काम क्या करते हैं? एक तो ये काम करते हैं कैप्चरिंग ऑफ प्रे, मतलब शिकार को पकड़ना, या फिर डिफेंस। डिफेंस मतलब क्या, कोई अगर शिकारी इसको खाने आ जाए तब क्या करेंगे, ये अपना रुद्र रूप धारण कर लेंगे, ठीक है, ओके। इतनी बात सबको क्लियर है। और रिप्रोडक्शन जो है, ये पॉलिप जो करता है वो होता है असेक्सुअल, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। और ये जो मेडूसा होता है वो क्या करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, ठीक है। सो हमारे निडारियन क्या करते हैं, बहुत सेक्सुअल और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म करते हैं। एग्जांपल देख लेना भैया, हाइड्रा, एडामशिया, सी एनिमोन, ठीक है, Physalia, Portuguese man of war, Aurelia, jellyfish, ठीक है, और कोरल्स भी होते हैं, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। हमारा थर्ड phylum है वो है Platyhelminthes. Platyhelminthes. अब इनको प्लेटी का मतलब क्या होता है, देखो हम बात को समझेंगे, बात को समझेंगे, रट्टा कोई नहीं मारेगा। प्लेटी का मतलब क्या होता है, फ्लैट, और हेलमिंथ का मतलब क्या होता है, हेलमिंथ का मतलब होता है वर्म, ठीक है। तो जो कोई भी वर्म्स हो गए, जो कोई भी वर्म्स हो गए, इनकी अगर बॉडी ऐसे एकदम चपटी होगी, एकदम फ्लैट, ठीक है, कागज जैसा होता है, कागज ऐसे, कागज मतलब खड़ा मत देखो, ऐसे देखो, उसकी थिकनेस देखो, तो उसी की तरह ये ऑर्गेनिज्म होते हैं, इसलिए इनको कहा जाता है फ्लैट वर्म या फिर Platyhelminthes. इतनी बात समझ गई, ओके। इनके कैरेक्टर की अगर मैं बात करता हूं तो इनकी बॉडी कैसी होती है, एकदम फ्लैट, लीफ और स्ट्रिप लाइक, रिबन जो होती है ना, रिबन, उसके जैसी इसकी क्या होती है, बॉडी होती है, ठीक है, ओके। त्यानंतर reproduction is takes place by both sexual and asexual. तो असेक्सुअल में क्या होता है, असेक्सुअल में कुछ नहीं, बस ये क्या कर देते, तोड़ देते खुद को, ठीक है। फॉर एग्जांपल प्लानेरिया, प्लानेरिया के पास हाईएस्ट रीजनरेशन कैपेसिटी है, मतलब क्या समझ लो, ये हमारा एक प्लानेरिया है, ठीक है, ये एक प्लानेरिया है, ठीक है, अब ये एक प्लानेरिया है। अब इस प्लानेरिया को मैंने समझो यहां से तोड़ दिया, इस प्लानेरिया को समझो मैंने यहां से तोड़ दिया, ठीक है, यहां से मैंने इसको तोड़ दिया, तो ये क्या करेगा, ये जो टूटा हुआ पार्ट है ये बाकी का पार्ट बना देगा, और ये बाकी का जो पार्ट है ये ऊपर का पार्ट पूरा का पूरा बना देगा। समझ रहे हैं, इस तरह से प्लानेरिया दिखता है, इस तरह से क्या दिखता है, प्लानेरिया दिखता है। समझ में आ गई बात, इतनी बात सबको क्लियर, ओके। अब सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है उसमें भी ये कैसे होता है? हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट मतलब क्या होते हैं? हर्माफ्रोडाइट मतलब मेल और फीमेल एक ही बॉडी के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। मेल और फीमेल एक ही बॉडी के अंदर देखने को मिलते हैं। और ये जो हमारे, ये जो हमारे कौन होते हैं, कौन होते हैं ये हमारे रिश्तेदार है क्या ये? नहीं। और ये जो हमारे, अ, Platyhelminthes है ये क्या होते हैं? एंडोपैरासाइट, एंडोपैरासाइट, ठीक है, एंडोपैरासाइट होते हैं, ठीक है। एंडोपैरासाइट मतलब बॉडी के अंदर, जैसे फॉर एग्जांपल ये टेपवर्म होगा। एग्जांपल्स क्या है भैया? प्लैनेरिया, लिवर फ्लूक और टेपवर्म, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते, आगे बढ़ते, आगे बढ़ते। हमारा जो नेक्स्ट phylum है वो है एस्केलमेंथिस। अब एस्केलमेंथिस आपण जे म्हणतो ना मराठीमध्ये जंत होतात किंवा, अ, विदर्भामध्ये म्हणतात किरीम होणे, बरोबर आहे. सो ते जंत होतात लहान मुलांना आणि त्यांचे जर तुम्ही बघितलं तर दात सारखे सारखे ते किटकिट किटकिट किट घासत राहतात, किचकिच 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 असे आवाज करत राहतात. का बरं? कारण त्यांच्या डायजेस्टिव्ह सिस्टीम मध्ये कोण गेलेला, एंटर केलेला असतो, अशा प्रकारे वर्म्स गेलेले असतात. याला म्हणतात ॲस्केलमेंथिस. याला हा जो वर्म आहे याला आहे हा ॲस्कॅरिस. हा कुठला वर्म आहे? ॲस्कॅरिस. सो अभी तक हमने देखा कि मेल और फीमेल एक ही बॉडी के अंदर थे, लेकिन हमारे जो एस्केलमेंथिस है इनके अंदर मेल अलग होता है और फीमेल अलग होती है. समझ में आ गया? और मेल की जो बॉडी होती है वो फीमेल के कंपैरिजन में कैसे होती है? छोटी होती है. लेंथ वाइज क्या होती है? छोटी होती है. इतनी बात सबको क्लियर है? मेल क्या होगा? हाइट से छोटा होगा और फीमेल क्या होगी? हाइट से बड़ी होगी. मतलब इनको हम हर्माफ्रोडाइट बोलेंगे क्या? नहीं, क्योंकि इनके अंदर मेल अलग बॉडी में है और फीमेल अलग बॉडी में है. हर्माफ्रोडाइट मतलब क्या होता है? मेल भी उसी बॉडी में और फीमेल भी उसी बॉडी में, मतलब फीमेल और मेल उसी बॉडी, मतलब मेल ऑर्गन भी उसी बॉडी में और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी उसी बॉडी में होते हैं, उसको हम कहते हैं हर्माफ्रोडाइट. लेकिन जो हमारा एस्केलमेंथिस है इनके अंदर मेल अलग होता है और फीमेल अलग होती है, ठीक है. देखो सेक्सेस आर सेपरेट, ठीक है. अब इनकी जो बॉडी होती है वो कैसी होती है? Thread like, cylindrical, hence called as a round worm. इनकी बॉडी कैसी होती है? पेन जो दिख रही है ना, thread like, round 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 round, गोल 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 गोल, इसके लिए इनको कहा जाता है राउंड वर्म। एस्केलमेंथिस को कहा जाता है राउंड वर्म, ठीक है। और इसकी जो बॉडी होती है वो कैसी होती है? क्यूटिकल से कवर्ड होती है. तो समझ लो ये हमारे इंटेस्टाइन के अंदर है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर है, इनके ऊपर बहुत सारा एचसीएल सिक्रेट कर रहा है, इसके ऊपर बहुत सारे एंजाइम्स हो रहा है, अल्कलाइन नेचर है, बेचारे बॉडी तो इनकी जलकर खाक हो जाएगी. तो उसको बचाने के लिए, उसको बचाने के लिए, वो उससे बचाने के लिए क्या होता है, इसकी बॉडी क्यूटिकल से कवर्ड होती है.
क्यूटिकल से क्या होती है? कवर्ड होती है, ठीक है, ओके। और इसके एग्जांपल क्या है? एस्केरिस है, इसको कहा जाता है इंटेस्टाइनल वर्म। देखो ये होता है एस्केरिस, ठीक है। फाइलेरियल वर्म, हत्तीपाय तुम्ही बघितलं असणार, तर हत्तीपाय कशामुळे होतो? या फायलेरियल वर्म मुळे होतो, ठीक आहे. आणि एक असतो लोआ लोआ, यालाच काय म्हणतात? आय वर्म पण म्हणतात, ठीक आहे. सो अशा प्रकारे आपण काय केलं, हा जो ॲस्केलमिन्थिस आहे त्याला पण आपण याच्यामध्ये संपवलेला आहे. चला next phylum. तो next phylum is the phylum Annelida, ठीक है। तो Annelida के बारे में हम क्या बात करें, ठीक है, तो ये होते हैं ectoparasite. Ectoparasite for example leech. Leech क्या होता है? खून चूसने वाला जो था। कभी आप तालाब में चले जाओ तो आपके पैरों या फिर हाथ के ऊपर ऐसे एक जो है यहां पर ऐसा कुछ तो भी आपको ऑर्गेनिज्म दिखेगा, इसको कहा कहते हैं लीच। और लीच बिलोंग करता है हमारे Annelida का। तो, तो ये क्या हो जाएगा? एक्टोपैरासाइट, ठीक है। अब इनके अगर बात, बात करें तो इनकी बॉडी कैसी होती है? वो होती है लॉन्ग और सिलेंड्रिकल। फॉर एक्झाम्पल आपला अर्थवॉर्म बघून घ्या. अर्थवॉर्म कसा असतो? लांब असतो आणि कसा असतो? गोल गोल त्याची बॉडी म्हणजे कशी असते? सिलेंड्रिकल बॉडी असते. ओके, त्यानंतर जर बघायला गेलं तर body is covered by the cuticle. जैसे हमने एस्केलमेंथिस में देखा था उनकी बॉडी क्यूटिकल से कवर्ड होती है, वैसे ही सेम इनकी बॉडी भी क्या होती है? क्यूटिकल से कवर्ड होती है. अब इनके अंदर लोकोमोशन के लिए बहुत सारे अलग अलग ऑर्गन, मतलब क्या होते हैं, आ, क्या होते हैं? ऑर्गन्स होते हैं. For example locomotion is by parapodia. इसका अंदर क्या होता है? पैरापोडिया. जो हमारा एक एग्जाम्पल है वो है नेरिस, ठीक है, नेरिस. तो नेरिस शो करता है पैरापोडिया से क्या, आ, क्या करता है? लोकोमोशन शो करता है. सकर के हेल्प से कौन शो करता है? हमारा जो लीच होता है, लीच, ये लीच शो है। आ, सकर के हेल्प से क्या करते हैं? ऐसे देखो यहां पर सकर होगा, ये क्या करेगा? सक्शन करेगा, सक्शन करेगा, अपने बॉडी को पूरा आगे लेके जाएगा, फिर से वो छोड़ेगा, फिर से दूसरे जगह पे सक्शन डा-, सक्शन वो डालेगा, फिर से क्या करेगा? पूरे बॉडी को खींच लेगा. तो ये लीच क्या करते हैं? सकर के हेल्प से क्या करते हैं? मूवमेंट करती है. और उसी के साथ ये जो हमारा अर्थवर्म है, अर्थवर्म, अ, जो हमारे सिटी होती है, सिटी, सिटी मतलब ये वाली सिटी नहीं, उसके बॉडी के ऊपर जो सेगमेंट्स होते हैं इसके ऊपर थोड़े थोड़े छोटे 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 क्या होते हैं वहां पर ऐसे छोटे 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 पैर जैसे होते हैं. मतलब ऐसे समझ लो कि इसकी अगर ये बॉडी होगी, इसकी अगर ये बॉडी होगी, यहां पर सेगमेंट, यहां पर सेगमेंट, सेगमेंट, यहां पर छोटे छोटे ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है. इसको कहा जाता है सिटी. इसके हेल्प से क्या करते हैं वो, अ, अर्थवर्म क्या करता है? लोकोमोशन परफॉर्म करता है, ठीक है. और इनके अंदर जो सेक्सेस होते हैं वो कैसे होते हैं? कैसे होते हैं भाई? सेपरेट होते हैं. सेपरेट मतलब यूनिसेक्सुअल और रिप्रो और हर्माफ्रोडाइट भी होते हैं. हर्माफ्रोडाइट मतलब कुछ कुछ जो है सेक्सेस सेपरेट होते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल नेरिस, नेरिस क्या होता है? हमारा यूनिसेक्सुअल होता है. वेयर इन केस अर्थवर्म और हमारा जो लीच होता है वो क्या होता है? ये होते हैं बायसेक्सुअल, मतलब हर्माफ्रोडाइट होते हैं. इतनी बात सबको क्लियर है? ओके, चलो भाई आगे बढ़े, आगे बढ़े. बाकी की तो बात पता है, सेगमेंटेड बॉडी होती है. बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा इनका अंदर? Annelida है, मतलब organ system level of organisation. Symmetry कैसी होगी? बायलैटरल. उसके बाद जर्म लेयर क्या होगी? ट्रिप्लोब्लास्टिक. सिलोम क्या होगा? यूसिलोम. और सेगमेंट सेगमेंटेड बॉडी इनके अंदर, ठीक है बच्चा.
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद phylum आता है Arthropoda, और Arthropoda जो है ये लार्जेस्ट phylum है, क्योंकि ये जमीन पर भी दिखते हैं, ये हवा में भी दिखते हैं, ये पानी में भी दिखते हैं, ये डेजर्ट में भी दिखेंगे, ये कोल्ड एरिया में भी दिखेंगे। जहां जगह मिले वहां पर कौन फैला है, बस एक ही नाम है, वो है Arthropoda, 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 ठीक है। और इसके बहुत सारे species है, बहुत सारे। That's why it is the largest phylum in the kingdom Animalia, ठीक है। और इनको जो ऑर्थ्रो होता है, ऑर्थो, ऑर्थो का मतलब होता है, वो होता है जॉइंटेड, जॉइंटेड। और पोडा का मतलब होता है अपेंडेजेस, अपेंडेजेस, ठीक है, अपेंडेजेस। अपेंडेजेस मतलब क्या होता है भैया? अपेंडेजेस मतलब जो बॉडी से बाहर पार्ट निकल रहे होंगे, फॉर एग्जांपल उनके विंग्स हो गए, फॉर एग्जांपल उनके पैर हो गए, फॉर एग्जांपल उनके एंटीना हो गए, तो क्या हो रहा है, बॉडी से बाहर जो कोई भी पार्ट निकल रहा तो वो पार्ट कैसे होता है इनका, जॉइंटेड, ठीक है, जॉइंटेड। जैसे फॉर एग्जांपल ये कॉकरोच देख लो, या कॉकरोच नहीं सॉरी ये स्कॉर्पियन, इसका देखो ये जो टेल है यहां पर एक जॉइंट है, यहां पर एक जॉइंट है, यहां पर एक जॉइंट है, यहां पर एक जॉइंट है। उसी के साथ पैर देख लो, पैर भी यहां पर एक जॉइंट है, यहां पर एक जॉइंट है, यहां पर एक जॉइंट है और यहां पर एक जॉइंट है। तो इनके अपेंडेजेस कैसे होते हैं, जॉइंटेड अपेंडेजेस हमें देखने को मिलते हैं। ओके, उसके बाद body is divided into head, thorax and abdomen. देखो यहां पर बॉडी इनकी देखो तो आप इनकी बॉडी जो तीन पार्ट में डिवाइड होती है, एक होती है हेड, दूसरा होता है थोरैक्स और तीसरा होता है एब्डोमेन, ठीक है। हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में क्या होती है, डिवाइडेड होती है। और इनके ऊपर एक एक्सोस्केलेटन देखने को मिलता है। जैसे हमारे अंदर एंडोस्केलेटन होता है जो बोन से बना है, जो बॉडी को सपोर्ट करता है, उसी की तरह इनके अंदर नहीं बाहर होता है, बॉडी के बाहर होता है, एक्सोस्केलेटन बना होता है, जो बना होता है किससे, काइटिन से, ठीक है, किससे बना होता है, काइटिन से। उसके बाद इनके अंदर ट्रैकियल रेस्पिरेटरी सिस्टम देखने को मिलती है। ट्रैकियल रेस्पिरेटरी सिस्टम मतलब कैसा, देखो ये आ गया, ये उसकी बॉडी हो गई, इस बॉडी के ऊपर क्या है, सेगमेंट्स है भैया, ठीक है, यहां पर क्या है, सेगमेंट्स है। अब इस सेगमेंट्स के ऊपर यहां पर छोटे छोटे पोर्स होते हैं, यहां पर छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसको कहा जाता है स्पिरैकल्स, स्पिरैकल्स, ठीक है। ये स्पिरैकल्स से क्या होता है, जो एयर है यहां से एंटर करेगी और सीधा जो है इनके बॉडी के अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होती है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब हार्ट से जो ब्लड पंप हुआ तो वो सीधा ईच एंड एवरी सेल को क्या करेगा, जाकर टच कर देगा। जैसे हमारे यहां पर देखो वेन्स होते हैं हमारे, तो हमारा ब्लड सीधा हमारे बॉडी कैविटी में फ्लो नहीं होता, वो कहां पर होता है, पाइपलाइन के थ्रू जाता है। इसको हम कहते हैं क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। लेकिन इनके अंदर क्या होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, मतलब क्या होता है, ब्लड जो है हार्ट से निकला तो सीधा ईच एंड एवरी, अ, पार्ट तक क्या हो जाएगा, पहुंच जाएगा, ठीक है। ओके, इतनी बात सबको क्लियर है।
ओके, तो इसको कहा जाता है ट्रैकियल रेस्पिरेटरी सिस्टम। और इनके अंदर क्या होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम हमें देखने को मिलती है। और सेक्सेस, सेक्सेस क्या होते हैं, पूरे के पूरे सेक्सेस क्या होता है, पूरे के पूरे सेपरेट होते हैं। मतलब ये क्या करेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। ओके, एग्जांपल क्या है, cockroach, crab, scorpion, silver fish. तो ये इसका ध्यान रखना भैया, सिल्वर फिश है तो इसका मतलब ये समझ बा कि ये मछली है, ये क्या है, आर्थ्रोपोड है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, वो है क्या हमारा कैरेक्टरिस्टिक है, वो है Mollusca. क्या है, Mollusca. अब ये Mollusca क्या होता है, Mollusca तो इनकी जो बॉडी होती है वो कैसी होती है, एकदम सॉफ्ट बॉडी होती है। हा जर तुम्ही बघितलं असणार गोंगल काय पोटात पाय, बरोबर आहे। सो गोंगल गायला जर तुम्ही कधी बघितलं कि या, या फिर आपने कभी ऑक्टोपस को हाथ लगाया होगा तो उसकी अगर आप बॉडी देखते हो तो बड़ी ही सॉफ्ट सॉफ्ट बॉडी होती है, ठीक है। तो इसके बॉडी के ऊपर एक कवरिंग होती है जिसको हम कहते हैं शेल, जिसको हम कहते हैं शेल, सेल नहीं शेल, ठीक है। ओके, ल it is the second largest phylum of kingdom Animalia, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फर्स्ट लार्जेस्ट phylum कौन सा है, Arthropoda. सेकंड लार्जेस्ट phylum कौन सा है हमारा kingdom Animalia का, वो है हमारा phylum Mollusca, ठीक है। Body is soft and slimy, slimy मतलब क्या है, ऐसे एकदम फिसलने वाली, सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम, ठीक है, मॉइस्ट मॉइस्ट होती है। उसी के साथ बॉडी जो है इनकी तीन पार्ट में डिवाइड होती है। तीन पार्ट में कैसे होगी, चलो देखो, ठीक है। ये होता है उनका हेड, ठीक है। इसके बाद इनका जो होता है वैसे होता है फुट, ठीक है। इसके बाद यहां पर एक बड़ा सा होता है हम्प, ठीक है, ठीक है, और यहां पर इसकी इस तरह से बॉडी होती है। तो ये हो गया हेड, ये हो गए फुट, ठीक है, और ये होता है, ये होता है विसेरल हम्प, विसे, विसेरल, ठीक है, विसेरल हम्प, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर है भैया, इतनी बात सबको क्लियर है। तो बॉडी कैसी होती है, body divided in head, foot and visceral hump. देखो head, foot and head, foot and visceral hump. अब विसेरल हम्प के ऊपर, इस विसेरल हम्प के ऊपर एक लेयर होती है ऐसी, ठीक है, एक लेयर होती है ऐसी, इस तरह से एक लेयर होती है, ठीक है, जिसको कहा जाता है मैंटल, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है मैंटल, ठीक है, जिसको कहा जाता है मैंटल। अब ये मैंटल क्या करती है, मैंटल जो है इसके ऊपर जो एक शेल जो निकलता है, ऐसे शेल जो बनता है, देखो ये जो हमने देखा था, ये जो ये शेल जो बनता है, ये शेल बनता कैसे है, वो बनता है इस मैंटल लेयर से। मैंटल लेयर जो है यहां पर ये शेल बनाती है, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर है। देखो visceral mass is covered by mantle, ठीक है, विसेरल मास या visceral hump is covered by the mantle which secrete a hard calcareous shells. मतलब ये जो शेल है ये कौन सिक्रेट करता है, ये सिक्रेट करती है हमारी ये मैंटल की लेयर। और मैंटल की लेयर होती कहां पर है, इस विसेरल मास या विसेरल हम्प के ऊपर। हम्प मतलब क्या होता है, जैसे ऊंट के ऊपर एक होता है, पीठ के ऊपर ऐसे छोटा सा एक टेंगुळ, आपण त्याला मराठीमध्ये टेंगुळ। फॉर एक्झाम्पल बैलाच्या ह्याच्यावर पाठीवर जर तुम्ही बघितला तर त्याच्यावर एक हंप असतो, तसंच काय असतं याच्यामध्ये स्ट्रक्चर दिसतं आपल्याला, विसरल हंप, बरोबर है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद शेल मे बी इंटरनल और एक्सटर्नल, मतलब ये अंदर की तरफ भी हो सकता है शेल और उसी के साथ ये बाहर की तरफ भी हो सकता है। तो बाहर की तरफ यहां पर दिख रहा है हमें स्नेल में, उसके साथ जो बायवॉल होता शिंपले आपण जे म्हणतो त्याच्यामध्ये, त्याच्यामध्ये पण काय दिसतं आपल्याला, ब-, बाहेरच्या तरफ आपल्याला काय दिसतो, बाहेर काय दिसते, शेल दिसते। Where in example of squid, squid काय मराइन ॲनिमल आहे, तर त्याच्या आतमध्ये आपल्याला काय दिसतंय, शेल दिसतंय। ओके ओके चलो एग्जाम्पल क्या है, बायवॉल, स्नेल, ऑक्टोपस एक्सेट्रा। अब नेक्स्ट phylum है हमारा, वो है phylum Echinodermata, ठीक है, Echinodermata. अब इसकी मैं बात करूं तो आप देखोगे कि यहां पर क्या दिख रहा है, इनकी अगर बात करूं तो यहां पर देखो, इसके बॉडी को यहां से काटू तो दो इक्वल पार्ट, यहां से काटू तो दो इक्वल पार्ट, यहां से काटू तो दो इक्वल पार्ट, मतलब इनकी बॉडी कैसे होगी, रेडियल सिमेट्री। कैसे होगी, रेडियली सिमेट्रिकल। ओके, इतनी बात, इतनी बात तो समझ गए। हैबिटेट क्या होगा, ये पूरे के पूरे एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, सिर्फ और सिर्फ पानी के अंदर हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या देखेंगे, इसके बाद हम क्या देखेंगे कि इनकी जो जर्म लेयर होगी वो क्या होगी, ट्रिप्लोब्लास्टिक। उसी के अंदर सिलोम क्या हो गए, यूसिलोमेट हो गए, और सेगमेंट्स तो हमें देखने को नहीं मिलते। ओके, बॉडीज, अब Echinodermata, इकाइनो, इकाइनो, अब इकाइनो का मतलब क्या होता है, स्पाइन्स, ठीक है, छोटे छोटे जो स्पाइक्स होते हैं ऐसे, ठीक है, स्पाइन्स हम क्या कहेंगे, छोटे छोटे जो होते ना, अ, क्या कहेंगे, काटे, काटे म्हणतो आपण, ठीक आहे, काट्या आपल्या जर स्किनला जर असे काटे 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 असते तर आपण पण कशामध्ये गेलो होतो, Echinodermata मध्ये। तो जो कोई भी ऑर्गेनिज्म जिसके बॉडी के ऊपर, जो कोई भी एनिमल जिसके बॉडी के ऊपर हमें छोटे छोटे ऐसे काटे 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 ऐसे स्ट्रक्चर दिखे, उसको हम कहते हैं इकाइनो। और ये डर्मेटा का मतलब क्या होता है, स्किन, ठीक है। जिस किसी एनिमल के स्किन के ऊपर स्पाइंस देखने को मिले, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे Echinodermata, ठीक है। Body is covered by the calcareous spines, तो स्पाइंस बने किससे होते हैं, कैलकेरियस, कैल्शियम से, ठीक है। एंड और ऑसिकल्स, ऑसिकल्स मतलब क्या होते हैं, छोटे छोटे प्लेट्स होते हैं उनके बॉडी के अंदर, ठीक है। अब इनके अंदर एक पर्टिकुलर एक हमें सिस्टम देखने को मिलती है जिसको कहा जाता है, जिसको कहा जाता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम, जिसको कहा जाता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम। देखो वाटर वैस्कुलर सिस्टम। अब वाटर वैस्कुलर सिस्टम क्या होती है, ऊपर की तरफ एक ओपनिंग होती है जिसको कहा जाता है मेड्रेपोराइट, ये ध्यान में मत रखना, ठीक है। ये जो है, अरे रे रे रे, ये जो है ऑर्गेनिज्म, इसके ऊपर की तरफ यहां पर एक ओपनिंग होती है, इस ओपनिंग से पानी लिया जाता है और उस पानी के साथ उनका फूड पार्टिकल भी आएगा या फिर उसका गैसेस आएंगे, फिर वो गैसेस आएंगे और ये जो यहां पर दिख रहे हो इसके बॉडी का, अब ये क्या हो जाएगा, डॉर्सल सरफेस, या आ-, अंदर की तरफ क्या हो जाएगा, वेंट्रल सरफेस, जो जमीन को चिपक के चला वेंट्रल सरफेस। तो वेंट्रल सरफेस पर ऐसे छोटे छोटे जो है यहां पर बहुत सारे हजारों के संख्या में क्या होती है, वहां पर ट्यूब फीट्स होते हैं। अब ऊपर से पानी ले लेंगे, समझ लो ऊपर से पानी ले लेंगे और पानी लेने के बाद ऐसे छुस करके क्या करेंगे, यहां से जो है वो पानी छोड़ेंगे और इसके साथ क्या होगा, इसका लोकोमोशन होगा। क्या होगा, लोकोमोशन, मतलब ये आगे बढ़ेंगे। समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं ये, ऐसे पानी ले रहे हैं अंदर और नीचे से जो ट्यूब फीट से जोर से ऐसे पानी फेंक रहे हैं, मतलब ये क्या हो जाए, ऐसे बॉडी जो इनकी आगे बढ़ेगी। ऐसे क्या करेंगे, लोकोमोशन परफॉर्म करते हैं with the help of tube feet. ठीक है, तो ये जो पानी है, पानी बॉडी के अंदर जाकर ये ट्यूब फीट से बाहर निकलता है, इसको हम कहेंगे वाटर वैस्कुलर सिस्टम। इसको हम क्या कहेंगे, वाटर वैस्कुलर सिस्टम। Porifera में क्या देखा था, water canal system. Okay okay, चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं भैया। ठीक है, दे हैव ट्यूब फीट्स। तो अब ट्यूब फीट क्या होते हैं, ट्यूब फीट देखो ऐसे वेंट्रल सरफेस में बहुत सारे छोटे छोटे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, उसको हम कहते हैं ट्यूब फीट्स। ओके, इसका काम क्या है, एक तो फॉर लोकोमोशन देख लिया मैंने बता दिया, और उसी के साथ सेकंड होता है कैप्चरिंग ऑफ प्रे। मतलब क्या, ये देखो ये क्या है, इसके आर्म्स है ऐसे, ठीक है, आर्म्स के निचले साइड पर क्या है, बहुत सारे ट्यूब फीट्स लगे, बहुत सारे ट्यूब फीट्स लगे, तो ये क्या करेंगे, जाएंगे जाएंगे जाएंगे, किसी ऑर्गेनिज्म को पकड़ लेंगे। ठीक है, अब पकड़ लेंगे तो क्या करेंगे, सक्शन पैदा करेंगे वहां पर, सक्शन की वजह से क्या होगा, वो ऑर्गेनिज्म के ऊपर ग्रिप बैठ जाएगी और फिर क्या करेंगे, इसको ये आराम से खा लेंगे। ठीक है, तो काम क्या है ट्यूब फीट का, एक फॉर लोकोमोशन, दूसरा फॉर कैप्चरिंग ऑफ प्रे। ठीक है, they show capacity of regeneration. अगर इसका एक हाथ यहां से टूट भी जाए, ये हाथ टूटने के बाद ये हाथ टूटेगा, लेकिन जैसे, अ, लिजार्ड में हमने देखा था कि पूंछ निकलती है, फिर से एक बार पूंछ टूट गई तो फिर से पूंछ बनती है, तो उसी की तरह ये हाथ टूट गया तो यहां पर दूसरा हाथ क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा यहां पर बन जाएगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं रीजनरेशन। एंड सेक्सेस कैसे होते हैं, सेपरेट। एग्जांपल क्या है, starfish, sea urchin, brittle star, sea cucumber. ठीक है भैया, आगे बढ़े। नेक्स्ट phylum हमारा हेमिकॉर्ड, सॉरी नेक्स्ट phylum है हमारा हेमिकॉर्डेटा, नॉन कॉर्डेट्स का एक लास्ट phylum है। ठीक है, अब ये जो हेमिकॉर्डेटा है, अब हेमी का मतलब क्या होगा, हेमी का मतलब क्या होगा, हेमी का मतलब क्या होगा, हाफ, और कॉर्डेटा का मतलब क्या होगा, कॉर्डेट्स। ठीक है, ठीक है, तो ये जो है ये क्या होता है, ये जो एनिमल्स होते हैं Hemichordata, it is a connecting link between the chordates and non chordates. मतलब कुछ कुछ इनके अंदर नॉन कॉर्डेट के कैरेक्टर होते हैं और कुछ कुछ जो है इनके अंदर कॉर्डेट्स के कैरेक्टर होते हैं, इसलिए इनको कहा जाता है हेमिकॉर्डेटा। ठीक है, इनकी अगर बात करें तो इसको एकॉन वर्म भी कहा जाता है। जो एकॉन फूड होता है, अ, फ्रूट होता है, तो इसका जो आप हेड देखोगे यहां पर प्रोबोसिस कहते हैं इसको, इस प्रोबोसिस का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसे होता है, एकॉन जैसे होता है, एकॉन एक फ्रूट होता है उसके जैसे होता है, इसलिए इसको कहा जाता है एकॉन वर्म। ठीक है, अब इनकी जो बॉडी होती है वो डिवाइडेड होती है प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक में, ठीक है। तो ये जो है हमारा, ये इसका रीजन जो है इसको कहा जाता है प्रोबोसिस, ठीक है, इसको कहा जाता है प्रोबोसिस। ये जो रीजन है, इतना वाला जो रीजन है, इसको कहा जाता है कॉलर, और बाकी का जो रीजन है इसको कहा जाता है ट्रंक, ठीक है। प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, इतनी बात समझ। दे आर यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल, तो मतलब क्या हो सकता है, इनके ए, कोई ऑर्गेनिज्म जो हो गए इनके अंदर क्या होगा, दोनों भी सेक्सेस एक ही बॉडी के अंदर होगा, तो इसको हम कहेंगे बाइसेक्सुअल, या फिर एक, अ, मेल अलग और फीमेल अलग, मतलब क्या कहेंगे उसको हम कहेंगे यूनिसेक्सुअल, ठीक है। It is a connecting link between a chordates and a non chordates, chordates and non chordates. तो ये बोर्ड में भी क्वेश्चन आता है, क्यों इसको कनेक्टिंग लिंक कहते हैं कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स के बीच में, क्योंकि नॉन कॉर्डेट्स के कुछ कुछ कैरेक्टर इसके पास कैसे है, जैसे presence of ventral nerve cord, ventral मतलब आगे की तरफ, ठीक है। उसी के साथ डॉर्सल हार्ट देखा था हमने नॉन कॉर्डेट का कैरेक्टर, उसी के साथ क्या था, ये था दो कैरेक्टर, कौन से, presence of ventral nerve cord और दूसरा था डॉर्सल हार्ट। ओके, अब यहां पर कॉर्डेट्स के कुछ कुछ कैरेक्टर अगर आते हैं वो होता है प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, ठीक है, लेकिन ये नोटोकॉर्ड ट्रू नहीं होता है, इसको स्टोमोकॉर्ड कहा जाता है, स्टोमोकॉर्ड, ठीक है, इसको स्टोमोकॉर्ड भी कहा जाता है, ठीक है। ये नोटोकॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है लेकिन पूरा नोटोकॉर्ड नहीं होता है। They have show one to many pharyngeal gill slits, मतलब क्या हो गए, फेरिंग्स के रीजन में बहुत सारे गिल स्लिट्स हो गए। That's why it is a connecting link between a chordates and a non chordate. Example दो ही है बस आपको, बैलानोग्लोसस और सैकोग्लोसस, ठीक है बच्चा लोग। तो इसी के साथ हमने जो है पूरे के पूरे नॉन कॉर्डेट्स के phylum देख लिए। अब आते हैं कॉर्डेट्स की तरफ, ठीक है। सब kingdom कॉर्डेट्स के अंदर एक ही phylum आता है, वो है हमारा phylum Chordata, वो है हमारा phylum Chordata. और इस phylum Chordata को तीन सब phylum में तोड़ा गया, तीन सब phylum में तोड़ा गया। अब कौन से बेसिस पर तोड़ा गया कि इनके अंदर नोटोकॉर्ड है तो कौन से स्टेज में था, एम्ब्रियो के स्टेज में था, एम्ब्रियो के स्टेज में था तो कौन से रीजन में था, हेड में था, टेल में था, कि पूरा बॉडी में था, या फिर नोटोकॉर्ड पहले था और निकल गया। ये आपने क्या बोल दिया सर, बहुत कंफ्यूज कर दिया, थोड़ा तो रुको रुको भैया मैं बता। तो हमने देखा था kingdom Animalia, उसके बाद हमने सब kingdom देखा था कॉर्डेट्स। अब उस कॉर्डेट्स के अंदर एक ही phylum है हमारा कॉर्डेटा। अब इसको फिर से तीन phylum में, सब phylum में तोड़ा गया था। एक था हमारा यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। अब देखना मजे की बात, जो हमारा ये यूरोकॉर्डेटा होता, ठीक है, इसका लार्वा, ये इसके अंदर नोटोकॉर्ड कहां पर देखने को मिलता है, नोटोकॉर्ड कहां पर देखने को मिलता है, जो इसका लार्वा होता है, लार्वा के टेल रीजन में नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड is present, present कहां पर? <clears throat> Present only in tail region of larva, tail region of larva. ठीक है, मतलब क्या भैया, मतलब क्या भैया, अगर ये लार्वा है, अगर समझ लो ये क्या है, ये लार्वा है, ठीक है, ये लार्वा है, ठीक है, यहां पर एक लार्वा है, तो इस लार्वा के बस टेल रीजन में, बस यहां के टेल रीजन में, अडल्ट नहीं बोल रहा हूं मैं, अडल्ट नहीं बोल रहा, अडल्ट मतलब पूरा ऑर्गेनिज्म डेवलप हो जाएगा, उसके अंदर नोटोकॉर्ड नहीं होता है। हमें क्या दिख रहा है, बस इस, इसके लार्वा के टेल रीजन में क्या दिख रहा है हमें, नोटोकॉर्ड दिख रहा है। तो जो कोई भी ऑर्गेनिज्म जिसके लार्वा के टेल रीजन में अगर मुझे नोटोकॉर्ड दिखता है तो वो आ जाएंगे पूरे के पूरे यूरोकॉर्डाटा के अंदर, ठीक है, यूरोकॉर्डाटा के अंदर। अब दूसरे चलते हैं, दूसरा है सिफेलोकॉर्डाटा। अब सिफेलोकॉर्डाटा मतलब क्या होता है, the notochord, the notochord, notochord is present from head to tail, head to tail region, tail region throughout the life, throughout the life. मतलब क्या भैया, मतलब क्या कि ये जो एनिमल्स हो गए, इस एनिमल्स के हेड टू टेल, मतलब समझ लो अगर मैं ये एनिमल को ड्रॉ करता हूं कुछ इस तरह से, ये एनिमल को मैं ड्रॉ करता हूं, तो इसके, इसके, इसके हेड रीजन से लेकर पूरा का पूरा टेल रीजन तक क्या होगा, इसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगा। और ये बस लार्वा में नहीं, लार्वा में भी होता है और अडल्ट में भी होता है। तो वो एनिमल्स आ जाएंगे सिफेलोकॉर्डेटा में। तो यहां पर ध्यान देने वाली बात कहां पर है कि नोटोकॉर्ड कहां पर है। यूरोकॉर्डेटाच्या, यूरोकॉर्डेटाच्या आपल्या जो लार्वाच्या टेल रिजन मध्ये फक्त आपल्याला काय दिसतं, notochord. Where in case of cephalochordata पूर्ण ऑर्गॅनिझमच्या हेड पासून तर टेल रिजन पर्यंत काय दिसतं आपल्याला, नोटोकॉर्ड दिसतंय, आणि तो अडल्ट मध्ये पण असतो। अब देखो वर्टिब्रेटा में क्या होता है, the notochord, the notochord is replace by, replace by vertebral column, vertebral column. ठीक है भैया, अब देखो ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, हम ह्यूमन हैं, ह्यूमन आते हैं अंडर वर्टिब्रेट्स, ठीक है, वर्टिब्रेटा। तो अगर हम देखें तो हमारे, हमारे पीठ के पीछे देखो यहां पर एक रॉड है जिसको हम कहते हैं वर्टिब्रल कॉलम। तो हमारे अंदर तो नोटोकॉर्ड नहीं है, फिर हमें कॉर्डेट्स में क्यों डाला गया है? क्योंकि हमारा जो एम्ब्रियो होता है, हमारा जो एम्ब्रियो होता है, फॉर एग्जांपल मैं इसको ऐसे ड्रॉ करता हूं, ठीक है, ठीक है, हमारा जो ये एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो के अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, एम्ब्रियो के अंदर नोटोकॉर्ड यहां पर प्रेजेंट होता है। लेकिन ये जैसे एम्ब्रियो अडल्ट में डेवलप हो जाता है, जैसे हम अडल्ट में जब डेवलप हो जाएंगे तब उसका जो ये नोटोकॉर्ड है ये रिप्लेस हो जाएगा, रिप्लेस उसको निकाल कर वहां पर क्या आ जाएगा, वर्टिब्रल कॉलम आ जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई, इतनी बात समझ में आ गई। तो ये थे यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। ठीक है बच्चा लोग, ओके। तो मैं यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा के ज्यादा ये नहीं बताऊंगा, ठीक है, बस वर्टिब्रेटा को थोड़ा डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, इनका जो हैबिटेट होता है, ठीक है, हैबिटेट क्या है इनका वर्टिब्रेटा का, वो है एक्वेटिक, टेरेस्ट्रियल और कैसे एरियल, मतलब जमीन पे भी रहते, पानी पर रहते और हवा में भी रहने वाले हैं। ठीक है, in this animal notochord is replaced by vertebral column. देखो notochord is replaced by vertebral column, ठीक है, ओके। उसके बाद, उसके बाद in this animal head is develop, head is well develop, मतलब क्या होता है, पूरा उसके अंदर जो, जो उनका ब्रेन होगा वो क्या होगा, प्रॉपर एक बॉक्स के अंदर क्या होगा, कवर्ड होगा, जिसको हम कहते हैं स्कल, जिसको हम कहते हैं स्कल, या फिर उसको हम कहते हैं क्रैनियम। क्रैनियम, क्रैनियम मतलब जो हमारा खोपड़ी दिख रही है ना, टक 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 टक, तो ये क्या है, ये है हमारा स्कल या फिर क्रैनियम। इतनी बात समझ में आ गई, okay. Brain is protected by the cranium, देख लिया। एंडोस्केलेटन इज आइदर कार्टिलेजिनस और बोनी, मतलब जो एंडोस्केलेटन होता है वो कार्टिलेज, कार्टिलेज कहां पर होता है, ये समझ लो, कान, कान को पकड़ो छोड़ो, कान को पकड़ो छोड़ो, तो यहां पर एक, एक, एक स्ट्रक्चर तो दे रहा है कान को, लेकिन इसी स्ट्रक्चर को अगर मैं ऐसे मोड़ता हूं तो अपनी जगह पर चला जाता है। बोन को तोड़ा ऐसा छोड़ दो, आएगा अपनी जगह पर? नहीं आएगा, ठीक है। तो ये होता है कार्टिलेज और बोन। तो इनका एंडोस्केलेटन कैसे होता है वर्टिब्रेट्स के अंदर, एक तो कार्टिलेज से भी होगा या फिर बोन से भी बना होगा, ठीक है। Some chordates are jawless, jawless मतलब अग्नाथा, and where are some are jaw bearing, मतलब क्या होता है, ग्नैथोस्टोमेटा, ठीक है। तो कुछ कुछ के अंदर जबड़ा होता है, इसको हम कहेंगे ग्नैथोस्टोमेटा, और कुछ कुछ जो वर्टिब्रेट है उनके अंदर जबड़ा नहीं होता है। जो ये जबड़ा होता है ना पूरा, ये बोन जो दिख रहा है आपका मसल्स के थ्रू क्या हो रहा है, ये जॉ मूव कर रहे हैं, तो वो जॉ नहीं होगे तो उसको हम कहेंगे अग्नाथा, वेयर कुछ कुछ जो होते हैं उसको हम कहेंगे ग्नैथोस्टोमेटा, ठीक है। तो अग्नाथा का एक एग्जाम्पल है, वो है हमारा कौन सा, वो है हमारा साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है। साइक्लोस्टोमेटा कहां पर रहता है, एक्वेटिक, मतलब ये जमीन के अंदर, मछली नहीं है ये, मछली नहीं है, हाँ जॉलेस मछली नहीं है, बस मछली की तरह दिखता है लेकिन मछली नहीं है, ओके ठीक है। अब देखो, these animals have jawless mouth, jawless mouth मतलब साइक्लो का मतलब क्या होता है, सर्कुलर, ठीक है। और स्टोमेटा का मतलब क्या होता है? ओपनिंग या फिर समझ लो माउथ, ठीक है। तो साइक्लोस्टोमेटा का मतलब क्या होता है? जिनका सर्कुलर माउथ हो, सर्कुलर माउथ देख लो इनका माउथ कैसे है, सर्कुलर। तो इनका माउथ कैसा है? सकर टाइप होता है, सकर टाइप, इनके अंदर जॉ नहीं होते, ठीक है, ओके। चलो, तो these animals have jawless mouth provided with the sucker, ठीक है। Most of the animals are ectoparasite. Ectoparasite मतलब जो बड़ी मछलियां होती है इनके बॉडी के ऊपर जाकर क्या होती है, चिपक जाती है, क्योंकि इनके पास तो जबड़ा नहीं है। अब जबड़ा नहीं है तो ऑब्वियस ये खाने को चबा नहीं पाएंगी, तो चबा नहीं पाएंगे तो ये क्या करेंगे, सीधा दूसरे एनिमल्स, दूसरे जो मछली है उनके बॉडी के जाकर चिपक जाएंगी और उन्हीं का खून क्या करती रहेंगी, चूसती रहेंगी, या फिर उनसे बॉडी से क्या करेंगे, उनकी बॉडी खाती रहेंगी धीरे धीरे, ठीक है। इसको, इसको कहते हैं एक्टोपैरासाइट, ठीक है। Their skin is soft and without any scales, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ठीक है। तो इनकी बॉडी कैसी होती है, एकदम स्मूथ स्मूथ, और उसके ऊपर कुछ भी जो स्केल्स वेल्स कहते हैं, जैसे मछली को देखो आप ऊपर की तरफ स्केल्स होते हैं, तो इनके अंदर स्केल्स वेल्स कुछ देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है, ओके। अपेंडेज कैसे होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। अपेंडेज मतलब बॉडी, देखो बॉडी से बाहर निकलने वाला स्ट्रक्चर, इसको हम कहेंगे, क्या कहेंगे, इसको हम कहते हैं अपेंडेज। तो अपेंडेज तो है, लेकिन ये पेयर में क्या है क्या, जैसे देखो मछली को यहां पर एक होगा, वहां पर होगा, इस तरफ एक स्ट्रक्चर है तो उस तरफ दूसरा स्ट्रक्चर है, यहां पर एक फ्लिपर है तो दूसरी की तरफ एक क्या होगा, फ्लिपर होगा, ठीक है। पण यांच्यामध्ये आहे का तशा प्रकारचे, नाही आहे, ओके। त्यानंतर स्केलेटन कसं आहे यांचा, एंडोस्केलेटन is cartilaginous, म्हणजे कशाचा बनलेला आहे, कार्टिलेज। एक्झाम्पल काय, पिट्रोमायझॉन आणि मिक्झिन, फक्त दोनच एक्झाम्पल दिले आहेत तुम्हाला, ठीक आहे, ओके। नेक्स्ट बघूया, नेक्स्ट काय, class पायसेस। पायसेस म्हणजे काय, मासे। आता मासे आहे तर ऑब्वियस आहे यांच्या हॅबिटेट काय असणार, ॲक्वॅटिक। तर काय काय मराईन पण असतात आणि काय काय असतात, फ्रेश वॉटर पण असतात, ओके। यांची जी बॉडी असते ती कशी असते, स्ट्रीमलाइन। स्ट्रीमलाइन मतलब कैसे, ये देख लो इसको, ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं स्ट्रीमलाइन। स्ट्रीमलाइन मतलब ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ना आपको, इसको कहते हैं स्ट्रीमलाइन, ठीक है। ये होता है स्ट्रीमलाइन। स्ट्रीमलाइन क्यों होता है, ताकि पानी का रेजिस्टेंस ये क्या करे, तोड़ पाए, ओके। और या फिर स्पिंडल शेप भी कहते हैं। अपेंडेजेस कैसे होते हैं देखो, they have paired and unpaired fins. तो देखो यहां पर ये एक ही होता है, इसके नीचे क्या होता है क्या, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, अनपेयर्ड। यहां पर देखो ये एक ही होता है तो ये क्या हो गया, अनपेयर्ड। लेकिन यहां पर आप देखोगे तो ये पेयर्ड होता है, ये पेयर्ड होता है, ठीक है। तो कुछ कुछ पेयर्ड भी होते हैं और कुछ कुछ क्या होते हैं, अनपेयर्ड भी होते हैं। They have paired and unpaired fin for swimming. Tail fin is useful for a steering organ during a swimming. तो ये जो टेल फिन होता है ये क्या करता है, डायरेक्शन देता है। मतलब ये तैर रही है, तैर रही है, तैर रही है, तो तैरते टाइम लेफ्ट को जाना है तो क्या करेंगे, वो जो, अ, टेल बोन होगा, सॉरी टेल बोन नहीं, उसको क्या कहते हैं, फिन जो होगा वो डायरेक्शन दे देगा और वो दूसरी तरफ मुड़ जाएगी, ठीक है, ओके।
इनका एंडोस्केलेटन कैसे होता है? एक्सोस्केलेटन होता है, मतलब बॉडी के, बॉडी जो है, ये जो आपण जो म्हणतो ना मा-, माशांच्या वर खवले असतात, खवले, बरोबर आहे, तो खवले काय झाले? एक्सोस्केलेटन। सो एक्सोस्केलेटन किससे बना होता है? स्केल से। और एंडोस्केलेटन क्या होता है? एक तो कार्टिलेज से भी होगा या फिर बोनी भी होगा। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है, okay. And they are cold blooded animal, जिसको कहा जाता है पोइकिलोथर्म्स। कोल्ड ब्लडेड मतलब क्या? कि जो नेचर के अकॉर्डिंग खुद का बॉडी टेम्परेचर सेट नहीं कर पाएंगे। जैसे ह्यूमन को देख लो, हम है वार्म ब्लडेड एनिमल या फिर उनको कहते हैं होमियोथर्मस, ठीक है। मतलब क्या होता है, अगर समझ लो बाहर बहुत धूप है, बाहर बहुत धूप है, तो हमारी बॉडी क्या करती है? स्वेटिंग करना स्टार्ट करती है, पूरा क्या करती है? स्वेट बनाना, मतलब पानी बाहर करती है और बॉडी को जो है ठंडा रखने का काम करती है। या फिर समझ लो बाहर बहुत ठंड है तो हमारी बॉडी ऐसे शिवर करने लगती है। अब ये muscle contract relax, contract relax होंगे तो क्या होगा, हमारे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो हम क्या कर पा रहे हैं, बाहर जो कोई भी टेम्परेचर हो उसके अकॉर्डिंग हमारे बॉडी जो है खुद का टेम्परेचर खुद मेंटेन कर रही है। लेकिन बेचारी ये जो एनिमल्स है, फॉर एग्जांपल पाइसेस जो होमियोथर्मस है, इनको जो है ये कैपेसिटी नहीं है, ये कैपेबिलिटी नहीं है उनके अंदर कि वो बाहर के नेचर के अकॉर्डिंग खुद का बॉडी टेम्परेचर सेट कर पाए, इसलिए इनको कहा जाता है पोइकिलोथर्म्स, ठीक है। और रेस्पिरेशन कैसे होते हैं इनके अंदर? ऑब्वियस है गिल्स के थ्रू होगा। यहां पर गिल्स हो गए, यहां पर ये क्या होता है, गिल स्लिट्स देखो, तो इस तरह से क्या होता है इनके अंदर जो होता है ना गिल्स, ठीक है, गिल्स के थ्रू क्या करते हैं, ये रेस्पिरेशन परफॉर्म करते हैं। एग्जाम्पल क्या है, rohu, pomfret, sea horse, shark, electron rays, sting rays, ठीक है। तो ये क्या हो गए, पूरे के पूरे एग्जाम्पल्स होते हैं इनके अंदर। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा class, कौन सा class है, एम्फीबिया। कौन सा है, एम्फीबिया। एम्फीबिया मतलब क्या होता है, ड्यूअल लाइफ। ये कैसे जीते हैं, dual life. Dual life, dual life मतलब इनके अंदर लाइफ के अंदर दो फेज होते हैं। एक होता है रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन जो ये करते हैं वो कहां पर करते हैं, ये पानी के अंदर करते हैं, ठीक है। और बाकी की जो लाइफ होती है इनकी, ये कहां पर होते हैं, ये करते हैं लैंड पर, ठीक है। ये कहां पर कवर करते हैं, लैंड पर करते हैं। तो देख रहे हो ये पानी में भी होते हैं और ये लैंड पर होते हैं, इसलिए इनको कहा जाता है एम्फीबिया। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ हमारा जो kingdom Plantae है इसके अंदर कौन सा डिवीजन है जिसको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट kingdom कहा जाता है? जल्दी से बताओ मुझे कौन सा डिवीजन होगा। देखते हैं नाइन्थ में क्या पढ़ा है आपने, ठीक है, या फिर मैंने तो ऑलरेडी लेक्चर डाल दिए तो उसमें क्या था। ओके, सो इनका हैबिटेट क्या होता है, बोथ एक्वेटिक एंड टेरेस्ट्रियल, मतलब एक्वेटिक मतलब वाटर और टेरेस्ट्रियल मतलब land. Larva strictly live in the water by performing respiration through the skin या फिर गिल्स, ठीक है, या फिर गिल्स।
ओके, तो इनका जो लार्वा होते हैं टैडपोल, बरोबर है, टैडपोल लार्वा म्हणतो आपण। सो टैडपोल जो होता है वो कंप्लीटली पानी में ही रहता है। जब तक वो इस तरह से पूरा का पूरा फ्रॉग नहीं बन जाता तब तक वो क्या रहेगा, पानी में ही रहेगा, स्ट्रिक्टली पानी में रहेगा। ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर है? ओके, और रेस्पिरेशन कैसे करेगा? एक तो इनके पास एक एबिलिटी होती है, एक स्किन से भी रेस्पिरेशन कर पाते हैं। सोच लो ह्यूमन के पास होता तो क्या होता, सब लोग पानी के अंदर जाके रहते, किसी को मतलब ये जमीन वमीन के लिए लड़ाई नहीं होती। ठीक है, while adults and, uh, adults lives on the land, मतलब क्या करते हैं, जो अडल्ट होते हैं, फ्रॉग होते हैं, वो कहां पर रहते हैं, जमीन पर रहते हैं। और जब जमीन पर रहेंगे तब ये रेस्पिरेशन करेंगे थ्रू लंग्स। मतलब क्या, जो लंग्स होते हैं ना, लंग्स, लंग्स के थ्रू क्या करेंगे, ये रेस्पिरेशन करेंगे। लेकिन जब ये पानी में जाते हैं तो ये पानी में जाकर किससे करते हैं, स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं। तो इनके अंदर जब ये अडल्ट होते हैं तो जो हमारे गिल्स होते हैं वो गिल्स क्या होते हैं, हट जाते हैं, पूरे के पूरे लंग्स आ जाते हैं। Okay, body is divided into head and trunk. तो देखो यहां पर नेक नहीं होती, ये सीधा हेड और इसी को लेकर क्या है, यहां पर ट्रंक यहां पर आ गया है। ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर है। अपेंडेजेस कहते हो क्या हो गए, पेयर्ड हो गए, टू पेयर्ड ऑफ अपेंडेजेस। ठीक है, यहां पर एक अपेंडेज, ये एक पेयर और ये दूसरा पेयर। ठीक है, digits are without claws, claws मतलब नाखून नहीं होते, या फिर, आ, कोंबडीला कसे असतात नख, तशा प्रकारे नख नसतात। ठीक है, ओके, स्केलेटन कैसा है, एंडोस्केलेटन, एक्सोस्केलेटन इज एब्सेंट, मतलब इसकी अगर स्किन देखते हो इसके ऊपर एक्सोस्केलेटन नहीं होता, इनकी जो स्किन होती है एकदम मॉइस्ट मॉइस्ट होती है। ठीक है, ओके, मॉइस्ट स्किन होती है। एंड एंडोस्केलेटन कैसा होता है, बोन से बना होता है। ठीक है, and they are cold blooded poikilotherms, exam मैंने तो बता दिया। ठीक है, external ear is absent but tympanum is present. अब एक्सटर्नल ईयर मतलब देखो हमारे ऊपर ये एक्सटर्नल ईयर है, ठीक है, इनके अंदर एक्सटर्नल ईयर नहीं होते, तो जो ओपनिंग होगी यहां पर समझो, यहां पर जो ओपनिंग होगी तो ये ओपनिंग एक मेम्ब्रेन से कवर होती है जिसको कहते हैं टिम्पैनम, जिसको क्या कहते हैं, टिम्पैनम। एग्जाम्पल क्या है, फ्रॉग, टोड, सैलामेंडर। ठीक है, सैलामेंडर। चलो इसके बाद आता है class रेप्टिलिया। रेप्टिलिया हैबिटेट कैसे, टेरेस्ट्रियल। ठीक है, they are first true terrestrial animal, मतलब पूरे के पूरे जमीन पर रहने वाले फर्स्ट ट्रू टेरेस्ट्रियल एनिमल है। अभी तक हमने देखा था एक्वेटिक टेरेस्ट्रियल, एक्वेटिक टेरेस्ट्रियल या फिर पूरे के पूरे एक्वेटिक, लेकिन ये फर्स्ट ट्रू टेरेस्ट्रियल एनिमल है जो पूरे के पूरे जमीन पर रहने लगे। ठीक है, पानी में भी जाते हैं, no doubt. Okay, body is divided into head, neck and trunk. देखो body is divided into head, neck और ये पूरा का पूरा जो आ जाएगा इसको हम कहते हैं ट्रंक। इतनी बात सबको क्लियर है? ओके, अपेंडेजेस कैसे? They have two pair of appendages, मतलब ये पीछे की तरफ एक पेयर और दूसरी की तरफ एक पेयर, और उनके जो डिजिट्स होते हैं, डिजिट मतलब जो इनकी उंगलियां होती है उसके ऊपर क्या होते हैं, क्लॉज, नाखून होते हैं, नाखून। कभी चिपकली को देख लेना, नाखून होते हैं उसके ऊपर। ठीक है, ओके। स्केलेटन, स्केलेटन कैसे होता है? दे हैव एंडोस्केलेटन, किससे बना होता है? बोन से बना होता है। स्किन कैसी होती है? और ड्राई और स्केली होती है। तो इसके ऊपर जो है देखो ये मगरमच्छ जो है इसके ऊपर ऐसे स्केल्स होते हैं, ठीक है, ऐसे। और इनकी स्किन अगर देखोगे तो पूरी ड्राई होती है, ड्राई, ठीक है, ओके।
External ear is absent, इनके पास भी एक्सटर्नल ईयर नहीं होता तो क्या होगा, टिम्पैनम होगा, ठीक है। They are cold blooded. Example क्या है, टॉर्टोइज, लिजार्ड, स्नेक। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट class है हमारा class एव्स, सेकंड क्लास है। <coughs> तो एव्स के बारे में क्या ही बताऊं, पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्त गगन में, क्योंकि इनके पास एरियल एडाप्टेशन है। एरियल एडाप्टेशन मतलब क्या, इनके जो लंबे लंबे बोन्स होते हैं वो कैसे थे, हॉलो होते हैं, अंदर से क्या होता है पूरा का पूरा खाली स्पेस होता है, जिसकी वजह से इनका वेट क्या हो जाता है, लाइट हो जाता है। इनके अगर फोर, फोर, फोर लिम्ब देखो, फोर लिम्ब मतलब क्या आगे वाले, तो वो विंग्स में कवर, मतलब क्या हो गया, वो कन्वर्ट हो गए, ठीक है। They are terrestrial. These vertebrates are completely adapted for aerial life. Aerial मतलब हवा में उड़ने वाले। तो हर एक एनिमल, हर एक, अ, जो हमारा बर्ड होता है वो हवा में नहीं उड़ता। कौन से बर्ड है जो हवा में नहीं उड़ सकते, मुझे जल्दी से बताओ यार कमेंट में, देखो आपका भी knowledge. These bo-, their body is spindle shape. Spindle shape तो मैंने अभी बता दिया था, ठीक है। कैसे हो गया स्पिंडल शेप, मतलब ऐसे, ताकि ये हवा का जो रेजिस्टेंस है ये रोक पाए, यहां से हवा चली जाएगी, ठीक है, इनके बॉडी को रोक नहीं पाएगी। Shape to minimise air resistance during the flight, मतलब उड़ते टाइम एयर रेजिस्टेंस ना हो, इसलिए क्या होता है इनके अंदर, इनकी बॉडी कैसे होती है, स्पिंडल शेप होती है, ठीक है। अपेंडेजेस कैसे होते हैं, fore limb are modified into wings. Fore limb मतलब आगे के फोर लिम्ब, तो ये देखो ये आगे के है और ये पीछे हाइंड लिम्ब है। तो फोर लिम्ब क्या है, किसमें मॉडिफाइड हो गए, विंग्स में मॉडिफाइड हो गए। Digits are covered by with the scales. तो आपने कभी आ, कोंबडी देखी होगी, कोंबडी बघितलं आणि कोंबडीवर तुम्ही बघितलं त्याच्या पायावर छोटे छोटे तुम्हाला खवले दिसतील पिवळ्या पिवळ्या कलरचे, ठीक आहे. सो ते काय झाले स्केल्स. आणि यांची बॉडी, त्यांचे, त्यांचे जे क्लॉज आहेत म्हणजे त्यांचे जे डिजिट्स आहेत बघा यांच्यावर क्लॉज असतात. क्लॉज म्हणजे काय, नख, ठीक आहे, ओके. स्केलेटन कैसा है, दे हैव एंडोस्केलेटन, ठीक है, एंड एक्सोस्केलेटन. एक्सोस्केलेटन किससे बना होता है, फीदर्स, पंख, ठीक है, okay. Body is divided into head, neck and trunk. Body is divided into head, neck and trunk, ठीक है. Body is divided into head, neck and trunk, okay. Jaw are modified into beak, तर त्यांना दात नसतात, त्यांचे काय झालं, जॉ जो असतो पूर्ण पूर्ण बीक मध्ये, चोचीमध्ये काय झालं, कन्वर्ट झालं असतो. They are warm blooded animal. Warm blooded मतलब जो नेचर के अकॉर्डिंग खुद का बॉडी टेम्परेचर खुद चेंज कर पाए, ठीक है. एव्स और मैमल दो ही है हमारे class जो क्या है वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, ठीक है. Example peacock, parrot, pigeon, duck, ये. इसके बाद आता है लास्ट, वो है हमारा मैमेलिया. मैमेलिया, मैमेलिया क्या होता है, इसके पास एक पर्टिकुलर होता है, एक पर्टिकुलर कैरेक्टर होता है, वो होता है presence of mammary gland. Presence of mammary gland. तो ये रहते कहां पर है, टेरेस्ट्रियल और एक्वाटिक, पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं. Presence of mammary gland is a typical character of mammals, ठीक है. प्रेजेंस ऑफ मैमरी, मिल्क प्रोड्युसिंग ग्लँड्स होते, दूध काढणाऱ्या ग्लँड, त्याला काय म्हणायचं? मॅमरी ग्लँड. ठीक आहे. त्यानंतर their body is divided into head, neck and trunk. ठीक आहे, बॉडी कसं आहे? हेड, नेक आणि ट्रंकमध्ये काय झाली आहे? डिवाइड झालेली आहे. एवढी गोष्ट क्लिअर आहे सर्वांना. ठीक आहे. आता मॅमरी ग्लँड हा फक्त एकच पर्टिक्युलर कॅरेक्टर नाही, केस म्हणजे काय अजून हेअर्स, हेअर्स आहेत अजून, बरोबर आहे, हेअर्स आहेत. एक्सटर्नल इयर आहे, एक्सटर्नल इयर म्हणजे काय? पिन्ना. ठीक आहे, एक्सटर्नल इयर म्हणजे काय? पिन्ना पण यांच्यापाशी काय असतो? प्रेझेंट, पिन्ना, याला म्हणतात पिन्ना. ठीक आहे, याला म्हणायचं पिन्ना. तर हा काय झाला? पर्टिक्युलर फक्त आणि फक्त मॅमल्समध्ये आपल्याला बघायला भेटतो. ठीक आहे, ओके. अपेंडेजेस काय? पेअर्ड अपेंडेजेस, बरोबर आहे, दोन हात आहेत, दोन पाय आहे, आपल्याला पेअर्ड अपेंडेजेस आहे. त्यानंतर स्केलेटन कसं आहे? दे हॅव एंडोस्केलेटन, कशाचा बनलेला आहे? बोनी, हाडांचा असतो प्रॉपर. ठीक है, आणि एक्सोस्केलेटन इज, एक्सोस्केलेटन में क्या क्या आता है? नेल्स आते हैं, क्लॉज आते हैं, हुक्स आते हैं और उसी के साथ हेयर्स भी क्या होते हैं? आते हैं। तो हमारे बॉडी के ऊपर जो हेयर है ये क्या है? एक्सोस्केलेटन है। ठीक है, स्केलेटन का काम क्या है? प्रोटेक्ट करना, स्ट्रक्चर देना। ठीक है, उसके बाद दे आर वार्म ब्लडेड, मतलब होमियोथर्म्स। एग्जाम्पल क्या है? Elephant, human, kangaroo, dolphin, bat. तो बैट भले उड़ सकता है लेकिन वो पंछी में नहीं आता, वो किसमें आता है? वो आता है हमारे मैमल्स में। ये डॉल्फिन जो दिखती है आपको, डॉल्फिन क्या करती है, या फिर ब्लू व्हेल जो आपको पानी में दिखती है वो मछली में नहीं आती, वो किसमें आती है? वो आती है मैमल्स में। ठीक है बच्चा लोग, तो आई होप कि आपको जो है एकदम ये क्रिस्टल क्लियर समझ में आ गया, क्योंकि मैं फास्ट में गया, ज्यादा डिटेल में नहीं गया, एक रिवीजन टाइप का था। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया। अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ दो, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार मंडळी, धन्यवाद।